सत श्री अकाल दोस्तों, मैं हूं प्रोफेसर जे एस Batra, आपका होस्ट, दोस्त, मेंटोर और लाइफ कोच भी, और आप देख रहे हैं हमारा YouTube channel professor J S Batra I T S M E S S M और इसका ग्रुप। हम मिल रहे हैं बहुत समय के बाद में। आप लोगों के बहुत सारे कॉल्स आए थे, आपके बहुत सारे मैसेजेस आए थे ये जानने के लिए कि सर अमेंडमेंट और अमेंडमेंट की इंपॉर्टेंट सीरीज कब आ रही है। तो मैं आपको जानकारी दे दूं, क्योंकि लॉकडाउन के कारण हमारे सारे रिसोर्सेज हमसे बहुत दूर थे, हम उन्हें यूज नहीं कर पा रहे थे, और पिछले कुछ दिनों में मैं उन सारे रिसोर्सेज को दोबारा से अरेंज कर पाया हूं। तो दोबारा से हम इस चीज को शुरू कर रहे हैं और मैं आपको प्रॉमिस करता हूं कि अब लगातार आपको इस सब्जेक्ट के बारे में बहुत सारी चीजें इस चैनल के माध्यम से मिलने जा रही है। तो हमारे चैनल से जुड़े रहें। और अब अमेंडमेंट सीरीज तो आएगी, उसकी इंपॉर्टेंट भी आएगी, और ओल्ड कोर्स I T S M के बारे में, केस सिनारियो बेस्ड क्वेश्चंस के बारे में, इसके अलावा लाइव सेशन में बहुत सारी चीजें मैं आपके बारे में, आपको इस सब्जेक्ट के बारे में देने जा रहा हूं। तो आप जुड़े रहें हमारे चैनल से। अब तक अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप सब्सक्राइब करें इस चैनल को और नए नोटिफिकेशन के लिए तैयार रहें। और अगर पुराने स्टूडेंट्स इससे जुड़े हुए हैं और वो किसी भी तरीके से इससे बेनिफिटेड हैं तो मैं चाहूंगा कि आप और आप जैसे और बच्चों तक इन्हें पहुंचाएं, because sharing is caring others. So without wasting any point of time शुरू करते हैं अपन हमारे आज की इंपॉर्टेंट सीरीज को, और जिसमें हम पहले देखेंगे अमेंडमेंट क्या आए हैं। तो आइए अपन देखते हैं सबसे पहले अमेंडमेंट्स को। तो देखें अपन अमेंडमेंट में क्या क्या देखने जा रहे हैं अपन आज इस अमेंडमेंट में, और फिर देखेंगे अमेंडमेंट में इंपॉर्टेंट क्या है। ये जो नोट्स अमेंडमेंट के हैं आपको हमारे इस वीडियो में लिंक में मिल जाएंगे, जहां से आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं। आपको इस वीडियो के साथ जब आप देख रहे हैं तो किन किन चीजों की आवश्यकता होगी। आपको चाहिएंगे हमारे बुक्स को, आपको चाहिए होगा, अगर हमारी बुक्स नहीं है तो आपको चाहिएंगे इंस्टीट्यूट के मॉड्यूल, ताकि आप पता लगा सकें कि आपके पोर्शन में क्या क्या अमेंड हुआ है। मैं साथ में ये भी बताता जाऊं कि इस अमेंडमेंट से पहले हमने पांच अलग अलग वीडियो जारी किए थे, जिसमें हमने बताया था चैप्टर वन से फाइव तक ये इसमें क्या क्या डिलीट हुआ है, उनके भी लिंक आपको इस वीडियो में मिल जाएंगे। तो पहले आप वो जान लें क्या क्या डिलीट हुआ है। अब अपन बात करते हैं अमेंडमेंट क्या हुआ है, फिर बात करेंगे अपन इसमें इंपॉर्टेंट क्या है जो आपको इस बार कर लेना चाहिए जून अटेम्प्ट के लिए। कल रात से मैं लाइव स्टूडेंट्स के लिए अवेलेबल हो जाऊंगा। हमारा समय रहेगा रात को नौ बजे। सभी लोग रात को नौ बजे हमारे चैनल पे जुड़े रहें। हम कुछ न कुछ रोज आपके लिए महत्वपूर्ण तरीके से लाते रहेंगे ताकि आपके एग्जाम तक आपको हम बहुत सारी चीजें उपलब्ध करा सकें। तो कल मिल रहे हैं अपन नौ बजे रात को। अभी हम बढ़ा रहे हैं इस सीरीज को आगे, देखते हैं अपन अमेंडमेंट क्या है चैप्टर वन में, और फिर देखेंगे इसमें इंपॉर्टेंट क्या है। तो ये रहे नोट्स आपके सामने। सबसे पहले पांच और चैप्टर्स में अमेंडमेंट हुए हैं, जैसे कि हम जानते हैं। पहले चैप्टर का नाम है ऑटोमेटेड बिजनेस प्रोसेस, आज इसको डिस्कस करेंगे। फिर सेकंड वीडियो में हम डिस्कस करेंगे फाइनेंशियल अकाउंटिंग सिस्टम, फिर इंफॉर्मेशन सिस्टम एंड कंपोनेंट, फिर फोर्थ डिस्कस करेंगे ई कॉमर्स, एम कॉमर्स और इमर्जिंग टेक्नोलॉजी को, और अंत में हम डिस्कस करेंगे कोर बैंकिंग सिस्टम को। चलिए शुरू करते हैं अपन सबसे पहले चैप्टर वन में होने वाले अमेंडमेंट को।
क्या लेके बैठना है आपको, जैसा मैंने बताया था, आप हमारी बुक्स को लेके बैठे या फिर आप लेके बैठे इंस्टीट्यूट के मॉड्यूल को। सबसे पहले देखें चैप्टर वन में जो अमेंडमेंट हुआ है वो एक छोटा सा डायग्राम है। वो डायग्राम किसका है भैया यहाँ पे? वो है figure one point one point one customer service department activity. ये आपको कहाँ जोड़ना है? अगर आपके पास हमारे नोट्स हैं तो ये आपको जोड़ना है, it is added in question number one. सबसे लास्ट में क्वेश्चन नंबर वन के आपको ये जोड़ना है। क्या है ये डायग्राम, देखें जरा सभी लोग इसको। सबसे पहले कस्टमर सर्विस डिपार्टमेंट की जो एक्टिविटीज होती है उनको बताया गया। चार एक्टिविटीज होती है कस्टमर सर्विस डिपार्टमेंट की, इंस्टीट्यूट ने हमें बताई है इस डायग्राम के थ्रू। पहला, कस्टमर ऑर्डर दिया करता है, ई कॉमर्स में अपन अब देख चुके हैं इसको। जैसे वो ऑर्डर देता है वेयर हाउस में एक कमांड चला जाता है कि इसके आइटम को वहां से पिक करना है और स्टेजिंग एरिया तक लाना है ताकि इसे अपन डिलीवर कर सकें। उसके बाद अकाउंटिंग डिपार्टमेंट को नोटिफाई किया जाता है कि इसकी इनवॉइस तैयार कर दो, इसका माल रेडी हो चुका है। और उसके बाद डेटर्स डिपार्टमेंट उसके पेमेंट की कंडीशंस को नोट करता है, इसका पेमेंट आया है या नहीं आया है। तो कुल मिला के कितनी एक्टिविटीज देख रहे हैं अपन इसमें? चार। कौन सी एक्टिविटी है? सबसे पहले ऑर्डर फ्रॉम the customer, दूसरा वेयर हाउस ट्रिगरिंग, तीसरा अकाउंटिंग डिपार्टमेंट और चौथा डेटर्स डिपार्टमेंट। मैं कहता हूं इसे आप एम सी क्यू के लिए जरूर तैयार कर लेना। ऑर्डर ऑफ एक्टिविटीज आपसे पूछ ली जाएंगी। क्लॉकवाइज डायरेक्शन में चलेंगे तो पहला है ऑर्डर फ्रॉम कस्टमर, सेकंड है वेयर हाउस ट्रिगरिंग, तीसरा है accounting department notified for invoicing और फोर्थ है debtors department keeping track of the payment. तो इस तरीके से पहली चीज आपको जो क्वेश्चन नंबर वन जो हमारा नोट्स का दे रखा है वहां ऐड करना है। आप कहो तो मैं थोड़ा सा आपको वो भी रेफरेंस देता चलता हूं, आपको कहाँ ऐड करना है तो वो भी थोड़ा सा आपको पता चलता चलेगा कहाँ आपको इसको ऐड करना है। देखें भाई, चैप्टर वन में आपको यहाँ ऐड करना है इसे। ये रहा चैप्टर वन, आपको पता है हमने आपको दे रखा है ये चैप्टर वन में यहाँ अमेंड हुआ है, हमने लिख रखा है इसमें amendment a diagram figure one point one. तो पहला जो सवाल था हमारा define the enterprise information system, इसके लास्ट में यहाँ पे ये अमेंड करना है आपने। बात आ गई सबको समझ में? चलिए अब बात करते हैं अपन फिर से अमेंडमेंट में आगे इसके अलावा क्या जुड़ा है हमारे पास में। आगे एक टेबल जोड़ दी है, ये टेबल कहाँ जुड़ेगी भाई? It is added at the last in question number two. Question number two के अंत में इसको जोड़ेंगे। क्वेश्चन नंबर टू के अंत में क्या जोड़ेंगे अपन, वापस से देखें जरा। क्वेश्चन नंबर टू जो था हमारा वो ये रहा। क्वेश्चन नंबर टू था वेरियस एंटरप्राइज बिजनेस प्रोसेसेस, इसके एंड में जुड़ेगी यहाँ पे टेबल। देखो हमने लिख रखा है amendment table one point two point one. तो अगर आपके आपके पास हमारे नोट्स है या इंस्टीट्यूट का मॉड्यूल है तो आपको यहाँ पे इसको ऐड करके पढ़ना है। अब आओ टेबल को देख लेते हैं क्या पढ़ाई करनी है अपने को इस टेबल के बारे में। वैसे तो काफी सारी चीजें स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट करते हुए मैंने पढ़ाई है आपको, लेकिन आओ इंस्टीट्यूट क्या कह रहा है अपन जरा समझ लेते हैं। It is a table summarising the various categories of business process through an example.
सीरियल नंबर वन, तीन कॉलम है इसमें, नेचर ऑफ बिजनेस है, डिस्क्रिप्शन ऑफ the business. सबसे पहला सीरियल नंबर वन में बता रहा है विजन एंड मिशन। किसी भी बिजनेस में कोई डिसीजन लेने से पहले हम क्या करते हैं, आगे की तीन से पांच साल की कोई प्लानिंग करते हैं, उसको हम कहते हैं विजन एंड मिशन। ऐसा अपन स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट में चैप्टर नंबर थ्री में पढ़ चुके हैं। डिस्क्रिप्शन एक एग्जांपल से हमें समझा रहा है। One of the Asia largest dairy product company decided in two thousand five to increase its turnover by two x in next ten year. मतलब दो हज़ार पाँच में उन्होंने डिसाइड किया कि अगले दस सालों में हमें इसे मल्टीफोल्ड कर देना है, टू एक्स कर देना है। The present turnover was ten thousand crore, मतलब वो चाहते थे अगले दस सालों में ये बीस हजार करोड़ हो जाए। यहाँ पे मैं बता दूं आपको, बात की जा रही है अमूल की। इस समय अमूल का टर्नओवर जो है वो करीब है तैंतीस हजार एक सौ पचास करोड़। ये पिछले फाइनेंशियल ईयर की बात कर रहा हूँ, अठारह उन्नीस की, उन्नीस बीस के तो अभी फिगर आने हैं, और इक्कीस तक का उनका टारगेट करीब पचास हजार करोड़ का है। ठीक है, ये मैं इसलिए कह पा रहा हूँ क्योंकि इस समय जो अमूल के डायरेक्टर हैं आर एस सोढी साहब, मैं उनसे लगातार इंटरेक्ट करता रहता हूँ ट्विटर के ऊपर और पर्सनली भी, तो काफ़ी सारे विजन उनके साथ शेयर होते हैं हमारे। अमूल के बारे में वो काफ़ी मुझे बताया करते हैं। तो अमूल की स्टोरी हम यहाँ पे डिस्कस करने जा रहे हैं और ट्विटर पे आप आर एस सोढी साहब को फॉलो कर सकते हैं, आप पाएंगे वो अपने बारे में, अमूल के बारे में काफ़ी सारी चीज़ें बताते रहते हैं। तो अमूल कह रहा है हमें दो हज़ार पाँच में कि उसे टू एक्स कर लेना है अपने एनुअल टर्नओवर को। तो अब इसके लिए हमने बताया था आपको तीन तरीके के मैनेजमेंट प्रोसेस होते हैं। कौन कौन से मैनेजमेंट प्रोसेस होता है? सपोर्ट प्रोसेस होता है, ऑपरेशनल प्रोसेस होता है। आपको मालूम है क्वेश्चन टू में इन तीनों के हमने एग्जांपल के साथ बताया था, तो यहाँ एक प्रैक्टिकल और एग्जांपल इंस्टीट्यूट ने देने का प्रयास किया है क्वेश्चन टू के एंड में। वहां तो एग्जाम्पल अपन ने लिया ही था ऑर्डर टू कैश का, ह्यूमन रिसोर्सेज का और बजटिंग का। इसके साथ साथ ये एग्जाम्पल और समझना है आपको। मैनेजमेंट प्रोसेस क्या है हमारे यहाँ पे? The top management sat down and listed activities to be done to achieve the set turnover. क्या करेगा वो आपको खुद को पता है, मैं स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट में पतंजलि का एग्जांपल आपको दिया था। अगर आप मल्टीफोल्ड टर्नओवर करना चाहते हैं तो आपको डाइवर्सिफाई करना पड़ता है, आपको कई एरियाज में काम करना पड़ता है। वैसे ही अमूल ने भी किया है। Enter into the new market, जैसा बाबा रामदेव ने भी किया था। It has decided to have all India presence. पहले क्या था, वो हिंदुस्तान के हर स्टेट में नहीं थी, है ना, करीब पच्चीस में से उस समय करीब बीस स्टेट में काम करती थी। अब उसने कहा सभी स्टेट्स में उसको जाना है। At present the company product were being sold across twenty out of twenty five state and all state capital, जो चार मेट्रोज है हमारे उनमें काम करता था। तो उन्होंने क्या किया, launch new product. Presently the company was mainly selling the milk product, दूध ऐसे ही कुछ बेचा करते थे वो। Few new product that were introduced to be sold in the future include biscuit, toast, atta, package drinking water, ऐसा सब आना चाहते हैं। आपको मालूम है डाइवर्सिफाई जब हम करते हैं तो कंसेंट्रिक या कॉन्ग्लोमरेट में ऐसे ही काम किया करते हैं। अमूल ने भी वही करने का सोचा, बाबा रामदेव वो कर ही चुके हैं।
Acquire existing dairies in new market, ठीक है ना। तो ये हमारा हॉरिजॉन्टल, वर्टिकल और कंसेंट्रिक डाइवर्सिफिकेशन के तरीकों में हमने पढ़ लिया है इसको स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट में। सपोर्ट प्रोसेस क्या होता है मैनेजमेंट के तहत अंदर क्या होगा? For all activity to be done as envisaged by the top management, a huge effort was needed on the human resource front. क्या आपको लगता है मैनेजमेंट जो सोचती है बिना लोगों के उसे अचीव किया जा सकेगा? तो उन्हें down the line different departments को गियर अप करना पड़ेगा। Defining and creating a new management structure, ठीक है, जैसे अपन पढ़ चुके हैं चैप्टर नंबर सिक्स में कई तरीके के स्ट्रक्चर होते हैं, फंक्शनल, डिविजनल, मल्टी डिविजनल, तो आपको नए स्ट्रक्चर्स को अडॉप्ट करना पड़ेगा। Performing all human resource activities as listed below. इसे एक बात समझ में आ रही है आपको? मैं पढ़ाते हुए क्या कहता था, ये दोनों सब्जेक्ट एक दूसरे से जुड़े हुए हैं, ई I S और S M. E I S S M के बिना अधूरा और एस एम ई I S के बिना अधूरा। एक और एग्जाम्पल आ गया अमूल का हमारे सामने। मैनेजमेंट की उन चीजों को अचीव करने के लिए हमारे को सपोर्ट प्रोसेस के तौर पे ये सारी चीजें करनी होंगी, नया स्ट्रक्चर लागू करना पड़ेगा, नई एक्टिविटीज ह्यूमन रिसोर्स के तौर पे लागू करनी पड़ेगी। तीसरा operational process. Post the management process, it is an operational manager to implement the decision and actual working from here. The whole hard job is to be done. मतलब एक्चुअल लोगों ने काम यहाँ करना है, प्रोडक्टिविटी बढ़ाने के लिए मैन आवर्स को बढ़ाना पड़ेगा या ज्यादा स्किल उनमें डेवलप करनी पड़ेगी या मशीन्स बेटर लानी पड़ेगी या टोटल ऑटोमेशन प्रोसेस में जाना पड़ेगा। ये सारे काम हम यहाँ पढ़ते हैं। तो बेसिकली सवाल में क्या पढ़ना था अपने को, एक तो विजन मिशन हमने अमूल का समझा, उसका मैनेजमेंट प्रोसेस समझा, सपोर्ट प्रोसेस समझा और ऑपरेशनल प्रोसेस समझा। तो क्वेश्चन टू के लास्ट में आप पढ़ेंगे। आता कि सबको समझ में? चलिए आगे क्या जुड़ा है, one point four point two sources of risk को जोड़ा गया है। तो देखते हैं अपन सोर्सेज ऑफ रिस्क को यहाँ पे क्या जोड़ के इसमें किया गया है। ये आपको जोड़ना है हमारे इंस्टीट्यूट का जो मॉड्यूल है या हमने जो नोट्स दिए हैं, क्वेश्चन नंबर पांच में आपको रिस्क मैनेजमेंट में जोड़ना है इसको। आओ देखते हैं क्वेश्चन नंबर पांच में इसको आपको कहाँ जोड़ना है। क्वेश्चन नंबर फाइव पे आ जाओ, वहां पे आपको इसको जोड़ना है। रिस्क है ना हमारा पांचवा सवाल, उसमें अपन इसको जोड़ेंगे, यहाँ पे अपन अमेंडमेंट करेंगे। देखो मैंने बताया आपको, ये हमारा question five risk and control वाला, यहाँ पे आप इसको जोड़ेंगे, अमेंडमेंट करेंगे आप। अमेंडमेंट इसमें वन पॉइंट फोर पॉइंट टू यहाँ जुड़ेगा, वन पॉइंट फोर पॉइंट थ्री पड़ेगा, one point four point four पड़ेगा, वन पॉइंट फोर पॉइंट फाइव, ये सारी चीजें यहाँ जुड़ने जा रही है। जिसमें पहला सोर्सेज ऑफ रिस्क ये नया ऐड हुआ है जिसको मैं पढ़ाने जा रहा हूँ आपको। उसके बाद टाइप ऑफ रिस्क one point four point three है, ये भी अपन पढ़ेंगे, जिसमें बिजनेस रिस्क है, टेक्नोलॉजिकल रिस्क है, डेटा रिस्क है। जिसमें बिजनेस रिस्क तो नया एडिशन है जो अपन यहाँ पढ़ेंगे। जहां तक बात है टेक्नोलॉजी की, ये अपना जो पांचवा चैप्टर था सी बी एस वाला, वो वहां से उठा के यहाँ ले आया। मैंने डिलीशन वाले चैप्टर में बताया था आपको, पांच से डिलीट माने चैप्टर वन में इसको इंक्लूड माने, तो वो सारी चीज यहाँ आ जाएगी।
डेटा वाली जो रिस्क है यूनिट नंबर तीन में मैंने कहा था डिलीट माने और उसको यहाँ पढ़ना है आपको, तो ये दो चीजें आपको पढ़ी हुई है, केवल उन चैप्टर्स में नहीं मान के पांच और तीन में आपको यहाँ मानना है। यहाँ पे केवल मैं बिजनेस की बात करूंगा। उसके बाद risk management related term one point four point four एक नया एडिशन में पढ़ाऊंगा आपको, risk management strategy one point four point five में पढ़ाऊंगा। तो ये सारे अमेंडमेंट हुए हैं क्वेश्चन नंबर पांच में जो अपना हम पढ़ रहे थे अब तक, काफी पोर्शन डिलीट हो चुका है, मैंने बताया था आपको। चलिए देखते हैं अमेंडमेंट के अंदर हम इनको कैसे देखने जा रहे हैं। तो आइए बात करते हैं अपन सोर्सेज ऑफ रिस्क की। तो देखो भाई, सोर्सेज ऑफ रिस्क की बात करने जा रहे हैं अपन। सोर्सेज ऑफ रिस्क की बात करते हुए हम सबसे पहले आपको बताते हैं क्या कहा है इंस्टीट्यूट ने अपने को और कहां ऐड करना भी, इसको सब जने नोट कर लो। Added in question number five risk and control वाले हमारे क्वेश्चन में क्या कह रहा है सोर्सेज ऑफ रिस्क में देखें। The most important step in risk management process is to identify the sources of risk, है ना। हमें क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले सोर्सेज ऑफ रिस्क को पता लगाना पड़ेगा। The areas from where the risk can occur, risk कई एरिया से अकर कर सकती है। This will give information about possible threats, vulnerability जिसे वीकनेस कहा जाता है, and accordingly appropriate risk mitigation strategy can be adopted. तो आपको सोर्स ऑफ रिस्क में सबसे पहले पता लगाना पड़ेगा कौन कौन से तरीके की थ्रेट्स आपके ऊपर आ सकती हैं। नंबर टू, फिर आपको बताना लगाना पड़ेगा उससे क्या क्या वीकनेसेस आपके सिस्टम में आ सकती है, और तीसरा उसको दूर करने के आपके पास तरीके क्या होंगे। Some of the common source of risk are commercial and legal relationship, economic circumstances, human behavior, natural event, political circumstances, technological, technical issues, management activity, control and individual activity. बहुत तरीके के इसने सोर्सेज ऑफ रिस्क को बता दिया। कौन कौन से बताए? कमर्शियल है ना, बिजनेस ही ऑपरेशन करने से रुक जाए, लीगल रिलेशनशिप, कोर्ट केस हो जाए, आपका काम करना रुक जाए, इकोनॉमिक सर्कमस्टांसेस जैसे corona वायरस के समय इस समय बदले हुए हैं, ह्यूमन बिहेवियर बदल गया है हमारा, नेचुरल इवेंट्स, पॉलिटिकल सर्कमस्टांसेस, देश में कू हो जाए या कुछ ऐसी स्थिति हो जाए, टेक्नोलॉजी बदल जाए हमारी, टेक्निकल इश्यूज आ जाए हमारे, मैनेजमेंट एक्टिविटी हो जाए, कंट्रोल, इंडिविजुअल एक्टिविटी, ये सब बदलते चले जाए, तो इस स्थिति में हम कैसे काम करेंगे, इसको हम लोग पढ़ने जा रहे हैं यहाँ पर। ब्रॉडली जो रिस्क है वो उसकी तीन कैरेक्टरिस्टिक होती है। Number one, potential loss that exist as a result of threat and vulnerability processes. तो सबसे पहले हम देखें अगर ये थ्रेट मटेरियलाइज हो गई तो हमें क्या क्या लॉस होगा, ठीक है। Number two, uncertainty of loss expected in terms of probability of such loss. अगर हम इस तरीके के लॉस की प्रोबेबिलिटी देखें तो उसके अकर करने से हमें कितनी लॉस हो सकती है उसको एसेस करना पड़ेगा। And third, the probability और likelihood that the threat agent mounting a specific attack against a particular system, उसके घटित होने की प्रोबेबिलिटी और संभावना कितनी है। तो हमें तीन चीजें देखनी है। पहला, कितना पोटेंशियल लॉस हो सकता है। दूसरा, उस लॉस के होने की संभावना कितनी है, और तीसरा उससे लॉस कितना हो सकता है। ये तीन चीजें हमें जाननी पड़ेगी। तो ये एक पोर्शन हमारा ऐड हुआ था क्वेश्चन नंबर पांच में हमारे जो नोट्स हमने आपको दिए हैं या इंस्टीट्यूट के मॉड्यूल से। अब आ जाते हैं, तीन तरीके की रिस्क इंट्रोड्यूस हो गई है इसमें, बिजनेस रिस्क, टेक्नोलॉजी और डेटा। इसमें बिजनेस रिस्क नए तरीके से हम पढ़ेंगे, टेक्नोलॉजी चैप्टर पांच से ले लो, डेटा चैप्टर तीन से ले लो। आओ बात करते हैं अपन टाइप ऑफ रिस्क की, जो इंस्टीट्यूट ने नया अमेंड अमेंड किया आपके लिए। The risk broadly can be categorized as follows. सबसे पहला बिजनेस रिस्क की बात करते हैं। Businesses faces all kind of risk related to the serious losses of profit to even bankruptcy and are listed below. मैं आज की बात करूं, मैं कहूं ये चैप्टर बड़ा टाइमली आया है। हालांकि जब इंस्टीट्यूट ने इंट्रोड्यूस किया था तब corona इफेक्ट नहीं था, लेकिन अब क्या हो गया है, पूरी दुनिया में corona वायरस का इफेक्ट तो आ ही चुका है। तो इस corona के एनवायरनमेंट में जो इस समय बात चल रही है उसको एक एग्जांपल के तौर पे लेता हुआ मैं आपके सामने बात रख रहा हूं बिजनेस रिस्क की। सबसे पहले स्ट्रेटेजिक रिस्क क्या होगी इस corona के इफेक्ट के कारण। There are risks that would prevent an organization from accomplishing its objective, मतलब meeting its goal. मुझे बताओ इस लॉकडाउन की सिचुएशन में सब कुछ बंद है या नहीं है? अब ये मत कहना सर आप क्यों पढ़ा रहे हो, अरे भाई ऑनलाइन तो पढ़ना ही पड़ेगा, आपकी तो क्लासेस जारी है ना। जब तक इंस्टीट्यूट नहीं कह देता जून में एग्जाम नहीं होगा तब तक तो आपको तैयारी करनी पड़ेगी ना। अच्छा आपको क्यों करनी है, नवंबर वालों को तो एग्जाम डेफर नहीं हो रहा है, आपका पता नहीं हो जाए नहीं हो जाए, डिपेंड करेगा आने वाले कुछ दिनों में। और इसके बारे में कल एक ब्रेकिंग न्यूज मैं आपको दूंगा, रात को नौ बजे आप मेरे साथ जुड़िए, शायद हो सकता है आपको काफी सारी जानकारी मैं देने जाऊं आपके जून एग्जाम के बारे में, क्या होने जा रहा है, क्यों होने जा रहा है, एज इनसाइड स्टोरी। तो अगर ये एग्जाम समय पे होता है तो क्या होगा, नहीं होता है तो क्या होगा, इसकी बात को मैं कल रात को रिवील करूंगा रात को नौ बजे। आप सब जुड़े रहे हमारे channel professor J S Batra पे। तो अगर लॉकडाउन की सिचुएशन है और हमारी इंडस्ट्री काम नहीं कर पा रही है तो बताओ बैंक्रप्सी की सिचुएशन आ सकती है नहीं आ सकती है? सरकार, स्टेट और सेंट्रल गवर्नमेंट क्या कह रही है, कर्मचारियों को निकालो मत, उसको लगातार फीड करते रहो। अब मुझे बताओ एक मीडियम स्केल ऑर्गेनाइजेशन के पास इतना पैसा कहाँ होता है कि वो इस तरीके से लगातार लॉकडाउन की सिचुएशन में अपने कर्मचारियों को फीड करता चला जाएगा, कभी ना कभी वो भी हाथ खड़े कर देंगे। तो ऐसी सिचुएशन में क्या हो जाएगा, बिजनेस काम करने से ही बंद हो जाएगा। ये है हमारी strategic risk. Example include risk related to strategy, political, economic, regulatory and global market condition. Also could include reputation risk, leadership risk, brand risk and changing customer need. अब देखो उस corona सिचुएशन में सबसे बड़ा नुकसान कौन खाएगा, मैं बता दूं आपको, चाइना। ठीक है, अब पूरी दुनिया भर को पता चल गया कि इसी की वजह से वायरस फैला है। दुनिया भर के लोग कुछ भी कहते रहे हैं, मैं आपको कह रहा हूं आज नहीं तो कल ये प्रूव हो जाएगा, वुहान की वायरल जो लेबोरेटरी है उससे ये रिलीज किया गया है और ये एक सिस्टमेटिक इफेक्ट था चाइना का पूरी दुनिया भर को इन्फेक्ट करने का, ताकि आने वाले समय में वो आर्थिक शक्ति के तौर पे ऊपर के काम कर सके। आप सबने देखा होगा इस समय सबकी इकोनॉमिक सिचुएशन डगमगाई, अमेरिका क्या, यूरोप क्या, बाकी सब लोगों की सबकी डगमगाई, हमारी भी डगमगाई।
अब इस समय भी आप देखें, थोड़े दिनों के लॉकडाउन के बाद चाइना ने अपना काम करना फिर से शुरू कर दिया। वो पीपी किट बेच रहा है, वेंटिलेटर बेच रहा है, दुनिया भर को माल बेच रहा है, भले वो घटिया बेच रहा हो बात अलग है, अब समझ में आ गई है लोगों को। तो बताओ बताओ उसकी अपनी ब्रांड इमेज को खराब है, खराब हो रहा है कि नहीं हो रहा है? अब ये वो सोच नहीं रहे, उनको क्या लगता है ऐसी सिचुएशन माल बेच लेंगे, लेकिन अब पूरी दुनिया उनके खिलाफ इकट्ठी हो रही है। एक स्ट्रेटेजिक रिस्क है कंट्री के खिलाफ भी और ऑर्गेनाइजेशन के खिलाफ भी। अभी आपको पता होगा राजस्थान सरकार ने कहा था कि हमारे पास जो टेस्टिंग किट आए हैं चाइना से वो खराब आए, टेस्टिंग रोक दी हमारे, तो दो चाइनीज कंपनी को बैन कर दिया गया। तो बताओ ये ब्रांड रिस्क है या नहीं है टेस्टिंग किट को लेके चाइनीज कंपनी के ऊपर? तो इस तरीके का स्ट्रेटेजिक रिस्क हो सकता है। मैं प्रैक्टिकल एग्जाम्पल ले रहा हूँ। मैंने क्या कहा है हमेशा, मैं हमेशा पढ़ाते हुए प्रैक्टिकल करंट एग्जाम्पल को लेता हूँ। आज corona का एग्जाम्पल है, कल हो सकता है चार महीने बाद आप क्लास हमारी देखोगे तो उस समय जो प्रेजेंट एग्जाम्पल चल रहा होगा, प्रेजेंट सिचुएशन चल रही होगी, आप ऐसा एग्जाम्पल मुझसे पाओगे। हमारी क्लासेस हमेशा क्या करती है, लाइव एग्जाम्पल के साथ चलती है, पुराने एग्जाम्पल्स हम नहीं दिया करते, प्रेजेंट एग्जाम्पल प्रेजेंट सिचुएशन के साथ आपको दिए जाएंगे। और इसीलिए इस चैनल को मैक्सिमम लोग पसंद करते हैं, क्योंकि समझाने का तरीका हमारा प्रेजेंट सिचुएशन को लेके होता है, तो बच्चों को अच्छे से समझ में भी आता है। और अगर आप सबको भी ये बात पसंद आई है तो कमेंट सेक्शन में जरूर लिख के मुझे बताइएगा आपको इसमें क्या बात अच्छी लगी। और इसके साथ साथ मैं कहूंगा आप जैसे बच्चों के लिए ये चैनल बनाया गया है तो जरूर इसको बाकी सब बच्चों के साथ भी शेयर करें, because sharing is caring others. दूसरा है फाइनेंशियल रिस्क। फाइनेंशियल रिस्क कैसे हो सकती है हमारे पास यहाँ पे, तो इसका इफेक्ट जो है ना वो चाइना को पड़ेगा, चाइना आफ्टर corona दिक्कत में आएगा, ठीक है। दूसरा financial risk, risk that could result in a negative financial impact to the organization, waste or loss of asset. Example include risk from volatility in the foreign currency, interest rate, commodities, credit risk, liquidity risk and market risk. मैं कहता हूं पाकिस्तान तो दिवालिया ही हो जाएगा, है ना, पाकिस्तान तो दिवालिया ही हो जाएगा इसके बाद में। अभी जो प्रेजेंट सिचुएशन है वहां पे एक तो रोगियों की संख्या बढ़ रही है और दूसरा एफ ए टी एफ ने उसको ब्लैकलिस्ट में डाल रखा है ना। बताओ ऐसी सिचुएशन में क्या हो जाएगा, उसके साथ सब तरीके की रिस्क है, volatility in foreign currency, interest rate, commodities, credit risk, liquidity risk, सब तरीके की रिस्क है, ठीक है ना। कुछ हद तक ये इंडिया को भी है, हमारे देखो शेयर मार्केट के हाल क्या है हमारे, है ना। आने वाले समय में अगर बैंकों ने बहुत जल्दी बेल आउट पैकेज नहीं दिए, क्रेडिट नहीं बढ़ाया एम एस एम ई का, खासतौर से मीडियम स्केल का, तो बहुत मुश्किल होने जा रही है आने वाले समय में उद्योग धंधों के लिए। तो पाकिस्तान का एग्जाम्पल हमने ले लिया इसमें। नेक्स्ट है regulatory and compliances risk. Risk that could expose the organization to fines and penalties from the regulatory agency due to non-compliances with laws and regulation. समय पे आपने किस्त नहीं चुकाई, समय पे आपने इंटरेस्ट नहीं चुकाया, समय पे आपने जी एस टी रिटर्न नहीं भरे, समय पे आपने कुछ और इसी तरीके की चीजें जो लॉज एंड गाइडलाइंस में अबाइड बाय करनी थी नहीं की, तो आप रेगुलेटरी कंप्लायंसेस को पूरा नहीं करने के कारण इस तरीके के रिस्क में आएंगे। Example include violation of laws and regulation governing the area such as environmental, employee health, safety, protection of personal data in accordance with the global data protection requirement, local tax और statutory laws। तो जैसे G S T return ही आपने समय पे नहीं भरा, तो आप ये तरीके की चीजें देखेंगे, G S T return should be on time, ठीक है। F A T F in Pakistan, ये एग्जाम्पल याद रखना, ठीक है ना। कुछ चीजें मैं एग्जाम्पल के तौर पे दे रहा हूँ जिसको आप एग्जाम में याद रखेंगे। नेक्स्ट आ जाती है operational risk, day to day activities में काम करने वाली। Risk, risk that could prevent the organization from operating in most effective and efficient manner to be disruptive to the other operation. For example, it includes risk relating to organization human resources, business processes, technology, business continuity, channel efficiency, customer satisfaction, health and safety, product failure, efficiency. बताओ इस corona की सिचुएशन में, लॉकडाउन की सिचुएशन में हम काम कर पा रहे हैं क्या? तो सारी मैन्युफैक्चरिंग ही हमारी स्टॉप है, manufacturing is stop due to lockdown. तो बताओ ऑपरेशनल रिस्क है या नहीं इस समय हम सबको? तो ये एक बड़ी दिक्कत है हमारी। तो हमने बिजनेस की चार रिस्क डिस्कस कर ली अब तक, स्ट्रेटेजिक, फाइनेंशियल, रेगुलेटरी, ऑपरेशनल। दो और है, हैजार्डियस एंड रेजिडुअल। आप बात करते हैं पहले हैजार्डियस की, फिर बात करते हैं रेजिडुअल रिस्क की। हैजार्डियस का मतलब क्या है? रिस्क that are insurable, वो रिस्क जो इंश्योरेबल होती है उनको हैजार्डियस रिस्क कहते हैं। Such as natural disaster, earthquake आ जाए, अभी बीच में आपने सुना भी था दिल्ली में रिक्टर स्केल पे एक दो या ढाई या तीन पैमाने का जो है भूकंप आया था। Various insurable liabilities, impairment of physical asset, terrorism, ऐसे कोई अटैक हो जाते हैं तो उसको अपन हैजार्डियस रिस्क कहते हैं। जिसमें अपन नेचुरल डिजास्टर मान सकते हैं, जिसमें अपन अर्थक्वेक का एग्जांपल ले लेते हैं। अर्थक्वेक आना एक हैजार्डियस रिस्क माना जाएगा। वैसे तो corona अपने आप में एक बड़ी दिक्कत है हमारे लिए, और इस समय मल्टीट्यूड हो जाएगा अगर साथ में अर्थक्वेक भी आ जाता है किसी पूरी दुनिया के किसी देश में, या कहीं ज्वालामुखी इरप्ट हो जाया करता है, या कहीं अचानक बाढ़ आ जाया करती है, तो ऐसी सिचुएशन क्या करेगी, हैजार्डियस रिस्क को क्रिएट करेगी। नेक्स्ट है रेजिडुअल रिस्क। रेजिडुअल का मतलब होता है सब कुछ के बाद भी जो बच जाती है उसको अपन क्या कहते हैं, residue, residual risk. Any risk remaining even after the counter measures are analyzed and implemented is called as residual. सारे काउंटर मेजर को एक्सेप्ट कर लो, उसके बाद भी जो रिस्क रह जाती है उसको हम क्या कहते हैं, रेजिडुअल रिस्क का नाम दिया करते हैं। An organization management of risk should consider two areas, acceptance of residual risk and selection of safeguard. तो हमें क्या करना पड़ेगा, मान के चलना पड़ेगा कि इतना कुछ करने के बाद भी कुछ ऐसी रिस्क हो सकती है जो रिसाइड कर सकती है, रेजिड्यू रह सकती है, जिसका हमारे पास कोई इलाज नहीं है। और नंबर टू, उसे एक्सेप्ट करके चलना पड़ेगा और उसके लिए सेफगार्ड मेजर्स जैसे इंश्योरेंस वगैरह के या बैकअप वगैरह के लेने पड़ेंगे।
Even when safeguards are applied, there is a probability going to be some residual risk. The risk can be minimized, but it can seldom, मतलब शायद ही एलिमिनेट हो सकती है। दुनिया से रेजिडुअल रिस्क को कोई भी एलिमिनेट नहीं कर सकता। वायरस का टीका ले आना corona का, लेकिन उसके बाद अगले सीजन में फिर से corona नहीं होगा, इसकी गारंटी कोई भी देश, कोई भी डॉक्टर नहीं दे सकता। ये है रेजिडुअल रिस्क। मतलब हम टीके का भी आविष्कार कर लेंगे ना, उसके बाद भी होगा। स्वाइन फ्लू का टीका भी आ गया, दवाइयां भी आ गई, लेकिन क्या कोई ये कह सकता है पूरी दुनिया से स्वाइन फ्लू को एरेडिकेट कर देंगे? नहीं कह सकते। This is residual risk. Residual risk must be kept at the minimal acceptable level. As long it is kept at the acceptable level, likelihood of the event occurring and severity of the consequences is significantly reduced. Risk can be managed. मैं एक एक लाइन क्यों पढ़ा रहा हूँ, मुझे मालूम है स्टूडेंट को घर पे पढ़ना पड़ेगा और उनके बड़ी दिक्कत होती है, कई बार टेक्निकल होता है, इसलिए मैं डिटेल में इसको ले रहा हूँ और मैं आपसे भी अपेक्षा रखता हूँ उसको डिटेल में लो, क्योंकि इसमें से कई चीजें इंपॉर्टेंट है, इंस्टीट्यूट ने इंट्रोड्यूस की है। मैं इंपॉर्टेंट भी मार्क करवा दूंगा अभी पूरा पढ़ने के बाद में, तो आपको इसको ढंग से ही पढ़ना है मेरे तरीके से, जैसा मैं आपको इस लेंथ को बता रहा हूँ। तो रेजिडुअल रिस्क हो गई जो रिस्क रह जाती है सबसे बाद में, तो उसके लिए हम क्या कर सकते हैं, इंश्योरेंस ले सकते हैं, टेक इंश्योरेंस। ठीक है, तो छह रिस्क हो गई भाई। कौन कौन सी छह रिस्क हो गई बिजनेस में? Strategic, financial, regulatory, operational, hazardous, residual. कौन सी हो गई पीछे? फिर से देख ले एक बार कुल मिला के। वैसे तो business risk source type of risk जो है वो तीन प्रकार की है। कौन से तीन प्रकार की है मैंने बताई, जैसे आपको बिजनेस रिस्क है, ठीक है, जो यहाँ पे अपन पढ़ने जा रहे हैं। दूसरी टेक्नोलॉजी की रिस्क है जो चैप्टर पांच में पढ़ेंगे अपन, और पढ़े हुई अपन ने वहां से ले लेंगे। और तीसरी हमारे पास रिस्क है, उसको कहते हैं डेटा रिस्क, ये चैप्टर नंबर तीन से अपन देखेंगे। और बाकी बिजनेस रिस्क यहाँ है, हमने नहीं देख लिए बिल्कुल यहाँ पे। तो बिजनेस रिस्क के छह प्रकार हैं, strategic, financial, regulatory, operational, hazardous and, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं अपन। वन पॉइंट फोर पॉइंट फोर, ये भी नया इंट्रोडक्शन है, risk management and related terms को। इसके बाद में भी मैं आपको बता दूं कि कुछ चीजें हम पढ़ के आ चुके हैं, पुराना कोर्स जो I T S M का होता था हमारा, तो यहाँ पे भी अपन उनको डिस्कस करने जा रहे हैं। वेरियस टर्मिनोलॉजीज को डिस्कस करेंगे। पहली टर्मिनोलॉजी रिस्क मैनेजमेंट की है, फिर उसके अंतर्गत एसेट और लाइकलीहुड और ऐसी चीजों को देखेंगे। तो सबसे पहले रिस्क मैनेजमेंट की बात करते हैं। Risk management is a process of assessing the risk, taking steps to reduce the risk to an acceptable level and maintaining the level of risk. Risk management involve identifying, measuring and minimizing the uncertain events affecting the resources. क्या कह रहा है रिस्क मैनेजमेंट में? ये वो प्रोसेस है जिसके मदद से अपन रिस्क को असेस कर सकते हैं, डिफरेंट स्टेप्स को टेक ओवर कर सकते हैं ताकि रिस्क को एक्सेप्टेबल लेवल तक ला सके, मिनिमम लेवल तक ला सके। और इसके लिए हमें पहले रिस्क को आइडेंटिफाई करना पड़ेगा, फिर उसको मेजर करना पड़ेगा, फिर उसके लिए हमारे को सर्टेन मेजर्स लेने पड़ेंगे ताकि उसे मिनिमाइज कर सके। तो कुल मिलाकर रिस्क मैनेजमेंट का पर्पस क्या है? आइडेंटिफाई करना रिस्क कौन सी है, फिर उसको मेजर करना, उसकी प्रोबेबिलिटी ऑफ अकरेंस को देखना और फिर उसके लिए काउंटर मेजर्स लेना ताकि रिस्क को मिनिमाइज किया जा सके। आओ कुछ टर्म्स को समझ लेते हैं। सबसे पहली टर्म है एसेट किसको कहते हैं। तो आप तो अकाउंट्स के स्टूडेंट्स हैं, मुझे बता, आपको बताने की जरूरत नहीं है एसेट किसको कहते हैं, पर फिर भी इंस्टीट्यूट में जो लिखा पढ़ लेते हैं, बहुत ज्यादा एक्सप्लेनेशन की जरूरत नहीं है इसके लिए। Assets can be defined as something of the value to the organization, जैसे इंफॉर्मेशन इन इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म, ये इंटेंजिबल एसेट है हमारा। फिजिकल फॉर्म हार्ड डिस्क हो सकती है, सॉफ्टवेयर सिस्टम इंटेंजिबल एसेट हो सकता है, एम्प्लॉय फिजिकल एसेट हो सकते हैं। Irrespective of the nature of the asset themselves, tangible है इंटेंजिबल है, they all have one or more of the following characteristic. Her asset की कुछ कैरेक्टरिस्टिक होती है। पहला, they are recognized to be the value to the organization. सबसे पहले तो हर एसेट अपने आप में वैल्यूएबल होता है ऑर्गेनाइजेशन के लिए। Number two, they are not easily be replaceable with without without cost, skill, time, resources और कॉम्बिनेशन। हर एसेट अपने आप में महत्वपूर्ण होता है। अब उसकी वैल्यू कम और ज्यादा हो सकती है, लेकिन ये बात तय है उस एसेट को आप विदाउट कॉस्ट, स्किल, टाइम या रिसोर्स के कॉम्बिनेशन के बिना रिप्लेस नहीं कर सकते। Third, they form a part of the organization corporate identity without which the organization can without is threatening. आज मेरे रिसोर्सेज मेरे पास नहीं है, जैसे मैं कह रहा हूँ आपसे करीब करीब मैं एक महीने बाद मिल पा रहा हूँ। क्यों? क्योंकि लॉकडाउन में मेरे सारे रिसोर्सेज ऑफिस में थे और मैं उनके बिना अपने आप को अधूरा महसूस कर रहा था। अब मैंने वो सारे अरेंज कर दिए, तो सारे इन एसेट्स के बाद मैं इन क्लासेस को फिर से उसी तरीके से रिकॉर्ड कर पा रहा हूँ जैसे मैं आपसे हमेशा इस चैनल के माध्यम से जुड़ता रहा हूँ। तो ये मेरे लिए क्या है, इंपॉर्टेंट लाइवलीहुड है। तो ये मेरे एसेट्स हैं, फिजिकल, टेंजिबल, इंटेंजिबल दोनों तरीके के। Their data classification would normally be proprietary, highly confidential or even top secret. ये जो मेरे रिसोर्सेज है या मेरे नोट्स हैं या ये मेरे जो हार्ड डिस्क में रखे हुए मेरे इंपॉर्टेंट वीडियोस हैं, वो सब मेरे क्या है, highly intellectual property proprietary items हैं, हाईली कॉन्फिडेंशियल है जो केवल मेरे पास ही रहते हैं, और इवन टॉप सीक्रेट है। एज ए बिजनेस स्ट्रेटजी मैं नहीं चाहता है मैं किसी को डिस्क्लोज भी करूं। It is the purpose of the information security personnel, जो I S C हमारा होता है उसकी बात कर रहे हैं, टू आइडेंटिफाई, चैप्टर तीन में अपन डिटेल में बात कर चुके हैं बाकायदे हायरार्की के तहत इसको, the threat against the risk and the associated potential damage to and safeguarding the information assets. तो एसेट समझ में आ गया आपको, टेंजिबल इंटेंजिबल हो सकते हैं और इनकी कुछ कैरेक्टरिस्टिक होती है, ठीक है। तो एसेट की डेफिनेशन आपको आ गई। अब आ जाओ वल्नरेबिलिटी, जिसको अपन वीकनेस भी कहते हैं। वल्नरेबिलिटी और weakness is the weakness in the system safeguard that exposes the system to the threat. It may be weakness in the information system, cryptographic system, मतलब डेटा को जब अपन कोड इनकोड करते हैं सिक्योरिटी मेजर्स के लिए, and other component that is security procedure, hardware design, internal control, इन सब की कमी के कारण आप में वीकनेसेस डेवलप हो सकती है। That could be exploited by the threat. Vulnerability potentially allow a threat to harm the and exploit the system. खास बात क्या कह रहा है, vulnerability एक्सप्लॉइट मतलब it allows a threat to harm और एक्सप्लॉइट the system. अगर हमारे सिस्टम में कमी है तभी क्या हो जाएगा, वो हमारे सिस्टम में नुकसान पहुंचा पाएगा। मैं इस समय corona की सिचुएशन में कहता हूं, अगर हमारा इम्यूनाइजेशन सिस्टम स्ट्रांग है तो corona वायरस को हमारे सिस्टम को भेदने में समय लगेगा, लेकिन जो इम्यून जिनकी इम्यूनिटी कम है, है ना, इसीलिए तो कह रहे हैं बड़े बुजुर्गों को, जिनको हार्ट डिजीज है, जिनको डायबिटीज है, जिनका थायराइड है, उन सबको corona होने की संभावना दूसरों के मुकाबले ज्यादा है। मतलब they are more vulnerable than the average human being. पूरी दुनिया में यही हो रहा है आजकल। आप देखो जो डेथ रेट्स आ रही है ना, जो आंकड़े रोज हमारे को टीवी पे पेश किए जा रहे हैं, उनमें मैक्सिमम लोग जो मॉर्टेलिटी रेट है उनमें किसी न किसी तरीके से सिस्टम उनका वल्नरेबल था, मतलब उनकी इम्यूनिटी सिस्टम कहीं ना कहीं वीक थी, इस वजह से उनको इस तरीके की दिक्कतों का सामना करना पड़ा। हम भी ये कह रहे हैं, अगर हमारा इंफॉर्मेशन सिस्टम वीक पाया गया हार्डवेयर के कारण, सॉफ्टवेयर के कारण, नेटवर्क के कारण, और क्रीप इन कर गए उसके अंदर अटैकर्स, हैकर्स वगैरह, तो आपके सिस्टम में भी कमी पाई जाएगी। For example, vulnerability could be poor access control, आपका पासवर्ड ही वीक था। Method allow dishonest employee or threat to be exploited in the system to adjust their own record. तो आपका पासवर्ड वीक था या आपने पासवर्ड चेंज नहीं किया और वो एम्प्लॉय नौकरी छोड़ के भी चला गया, उसको तब भी वो पासवर्ड पता था, तो सिस्टम में एंटर कर जाएगा आपके। Some example of vulnerabilities are given as follows. पहला, leaving the front door unlocked make the house vulnerable to unwanted visitor. तो पढ़ाते हुए भी कहा था, है? कई लोग दिवाली के दिनों में क्या करते हैं, जब लक्ष्मी आएगी घर के दरवाजे खोल के रख दिया करते हैं और घूमने निकल जाते हैं, तो फिर लक्ष्मी तो नहीं आती, लक्ष्मी का दास वो चोर जरूर आ जाया करता है जिसको घर खुला मिलता है और हाथ साफ करके चला जाता है। फिर आपके पास तो लक्ष्मी आती नहीं है, लक्ष्मी जरूर चली जाया करती है। ऐसे ही अगर आप अपना सिस्टम ओपन रखेंगे, आप अपना लैपटॉप ओपन रखेंगे, मोबाइल ओपन रखेंगे, अनअटेंडेड रखेंगे, तो फिर आप किसी को भी उस सिस्टम को यूज करके कुछ भी करने की एक सुविधा दे रहे हैं, तो सिस्टम में आपके वल्नरेबिलिटी आप डेवलप कर रहे हैं। शॉर्ट पासवर्ड आप रख रहे हैं, जैसे आपने कई बार देखा होगा जब भी आप मोबाइल के ऊपर या किसी अकाउंट के ऊपर पासवर्ड रख रहे हो तो वो बताता है वीक है, टू वीक है, इसको स्ट्रॉन्ग करो। तो आपको मिनिमम छह करेक्टर का रखना चाहिए, अल्फा न्यूमेरिक होना चाहिए, स्पेशल करेक्टर शामिल होने चाहिए ताकि उसे स्ट्रॉन्ग बनाया जा सके, ताकि हम क्या करें, अपनी वल्नरेबिलिटी वीकनेस को कम कर सके। Make the automated information system vulnerable to the password cracking और गेसिंग the routine. तो आप क्या कर सकते हो, इस तरीके से वल्नरेबिलिटी को कम कर सकते हो, मिनिमाइज कर सकते हो। Missing safeguard often determine the level of vulnerability. Determining the vulnerability involves a security evaluation of the system, including the inspection of safeguard, testing and penetration analysis. तो ऑडिटर जो आया करता है ना, हमारा इंटरनल ऑडिटर इन सब चीजों को चेक करता है। मैं कई चीजें स्किप कर रहा हूँ क्योंकि वो इतनी ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, पर जितनी डिटेल में जा सकता हूँ मैं आपको जाके पढ़ाने की कोशिश कर रहा हूँ इसमें। Normally the vulnerability is a state in the computing system or set of system which must have at least one condition out of the following. पहला, allows an attacker to execute command as another user. आपके सिस्टम में वल्नरेबिलिटी कब आएगी? जब एक दूसरा यूजर आपके सिस्टम में एंटर कर जाता है और आपका काम करने की क्षमता रखता हो, तो आप सिस्टम अनअटेंडेड रख लो, पासवर्ड से खुला रख लो, वैसा कर लेगा।
ये वीकनेस कहलाएगी, वल्नरेबिलिटी कहलाएगी। Allows an attacker to access the data that is contrary to the specified access restriction of the data. दूसरा, अटैकर आपके डेटा को एक्सेस कर सकता है, फिर चाहे वो पासवर्ड को ब्रेक करके कर ले या डेटा ओपन था इसलिए कर ले। तीसरा, allows an attacker to pose another entity, वो किसी दूसरे व्यक्ति की तरह इम्पर्सोनेट करते हुए, चैप्टर तीन में अपन ने पढ़ा था कुछ असिंक्रोनस अटैक होते हैं इम्पर्सोनेशन वाले, वैसा कुछ कर ले। Allows an attacker to conduct and denial of service, मतलब मैं एक्चुअल यूजर हूँ सिस्टम का और वो मेरे को ही सर्विसेज लेने से डिनाई कर पा रहा है ना, स्पूफिंग या किसी और तरीके से। और डिनायल ऑफ सर्विस अटैक भी पढ़ा था अपन असिंक्रोनस अटैक में, चैप्टर नंबर तीन में, ध्यान आ रहा होता आप सबको। तो ये सारी चीजें वल्नरेबिलिटी की तरफ इशारा करती हैं। तो अब तक दो चीजें पढ़ चुके हैं अपन, जिसमें पहला एसेट क्या होता है और दूसरा वल्नरेबिलिटी या वीकनेस क्या होती है। और तीसरी बात करते हैं जिसका नाम है थ्रेट। थ्रेट क्या होता है? Any entity, circumstance or event with the potential to harm the software system or component through the unauthorized access, destruction, modification and or denial of service is called a threat. आसान शब्दों में कहूं, अगर किसी सिस्टम में आप वीकनेस क्रिएट कर सकते हैं और सिस्टम को डेसिमेट कर सकते हैं, नुकसान पहुंचा सकते हैं, मॉडिफाई कर सकते हैं, तो हम उसको नाम क्या देंगे? थ्रेट का नाम देंगे। फिर से देखिए एक बार, any entity, circumstance or event with the potential to harm the software system, मतलब सॉफ्टवेयर के ऊपर, कंपोनेंट हार्डवेयर भी हो सकता है, थ्रू the unauthorised access, है ना, हैकिंग करके, destruction, modification and denial of service is called a threat. तो basically threat is the possibility to attack the system in authorized or unauthorized way. It is an action, event or condition where there is a compromise in the system, its quality and ability to inflict harm to the organization. Threat has the capability to attack on the system with the intent to harm. Her threat किस लिए किया जाता है? ताकि सिस्टम में हार्म किया जा सके। It is often to start threat modeling with a list of known threat and vulnerability found in similar system. Every system has a data which is considered as a fuel to drive the system. Her system में डेटा होता है और डेटा आज क्या है? सबसे बड़ा रिसोर्स है हमारे ऑर्गेनाइजेशन का। अगर वो करप्ट कर दिया जाए या उस मैलाफाइड इंटेंशन उसमें चेंज कर दिया जाए तो सब काम गड़बड़ हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा? अब मैं कहूँ, चाइना जिस तरीके से डेटा को छुपा रहा है और इंडिया में भी कई स्टेट्स जिस तरीके से डेटा को छुपा रही हैं, एक्चुअल डेटा आने नहीं दे रही, वहां की डेथ रेट कितनी है, तो बताओ ये सब चीजें क्या कर रही है? हमारी मेडिकल हेल्थ सिस्टम को और corona से बाहर निकलने के प्रयासों को हैम्पर कर रही है कि नहीं कर रहे? एक रियल थ्रेट है कि नहीं है ये? Data is nothing but asset. Asset and threat are closely correlated. A threat cannot exist without the target asset. Asset नहीं होगा तो थ्रेट किसको करेगा, है ना? हिंदी में इसके लिए कहावत है, नंगा खाएगा क्या निचोड़ेगा क्या, जिसके बाद कुछ है ही नहीं वो क्या कर लेगा बताओ। तो अगर आपके सिस्टम में एसेट ही नहीं है तो आपके सिस्टम में थ्रेट होने का कोई कारण भी नहीं है, है ना। फलदार पेड़ को ही पत्थर मारे जाते हैं, फूट पेड़ को कोई पत्थर मारता है क्या?
फल दिख रहा है तभी तो अपन पत्थर मार रहे हैं, तो एसेट दिख रहा है तभी थ्रेट आ रही है, एसेट नहीं है तो थ्रेट किस बात की, ये कहना चाह रहे हैं। Threats are typically prevented by applying some sort of perceptions or protection to the asset. तो हम एंटीवायरस लगा सकते हैं, अच्छा पासवर्ड लगा सकते हैं, बाहर गार्ड खड़ा कर सकते हैं, बहुत सारे तरीके हो सकते हैं इसके। तो तीन चीजें पढ़ ली अपन ने। कौन सी तीन चीजें पढ़ ली अपन ने? पहला एसेट क्या होता है, दूसरा वल्नरेबिलिटी क्या होता है, तीसरा थ्रेट क्या होता है। आओ बात करते हैं एक्सपोजर की। छह चीजें पढ़ने जा रहे हैं टोटल में। एक्सपोजर का मतलब क्या है? An exposure is the extent of loss the enterprise has to face when a risk materialize. आपके यहाँ रिस्क मटेरियलाइज हो, जैसे किसी को corona हो गया तो अब क्या है, वो इमीडिएटली उसको हॉस्पिटल में ले जाना पड़ेगा, ट्रीट करना पड़ेगा, हो सकता है उसको वेंटिलेटर की जरूरत पड़ जाए। तो जिसको corona हो गया है मतलब वो एक्सपोज हो गया है corona के लिए। It is not just the immediate impact but the real harm that occurs in the long run. कुछ लोग corona से ठीक हो गया जाए, कुछ लोग अनफॉर्चुनेटली मरी जाया करते हैं इसमें। तो बताओ corona एक्सपोज, आपका शरीर corona के लिए एक्सपोज हुआ तो उसका लाइकलीहुड क्या हो सकता है? हो सकता है डेथ हो जाए, हो सकता है आप रिकवर करके आ जाए, बीस इक्कीस दिन जो भी टाइम लगता है उसके अंदर। तो बताओ उतने दिन तो आप पीछे चले ही गए ना। इसी तरीके से कोई ऑर्गेनाइजेशन किसी तरीके के थ्रेट एक्सप्लॉइट होने के कारण बैंक्रप्सी में चली जाती है या लॉकडाउन में चली जाती है, तो बताओ उसको रिकवर करने में कुछ समय तो लगेगा, उस दौरान उसका कुछ लॉस होगा कि नहीं होगा, उसी को अपन एक्सपोजर कह रहे हैं। For example loss of business इस लॉकडाउन की सिचुएशन में, failure to perform system mission जो हम अचीव करना चाहते थे, जैसे अमूल ने कुछ टर्नओवर सोचा था, सपोज लॉकडाउन ये पहले आ गया होता तो क्या वो अचीव कर लेते, क्या नहीं कर सकते थे। लॉस ऑफ रेपुटेशन भी होती है, जैसे चाइना और चाइनीज कंपनी की हो रही है इस समय, वायलेशन ऑफ प्राइवेसी है ना, एंड लॉस ऑफ रिसोर्स, ऐसी कई चीजें हम लोग एक्सपोजर में मानते हैं। नेक्स्ट है लाइकलीहुड, फिफ्थ चीज है। तो क्या क्या देख लिया अपन ने? सबसे पहला देखा अपन ने रिस्क मैनेजमेंट के तहत एसेट की डेफिनेशन को, सेकंड हमने देखा इसमें वल्नरेबिलिटी को, थर्ड हमने देखा इसके अंदर थ्रेट को, फोर्थ देखा अपन ने एक्सपोजर को, फिफ्थ देख रहे हैं अपन लाइकलीहुड होने की संभावना को, सिक्स देखेंगे अपन अटैक को, फिर एक डायग्राम द्वारा इसको समझेंगे। लाइकलीहुड मतलब होने की संभावना, प्रोबेबिलिटी ऑफ अकरेंस, इसके होने की संभावना क्या है। Likelihood of the threat occurring is the estimation of the probability that threat will be succeed in achieving an undesirable event. ठीक है ना? अब जैसे मैं बात करूं, बड़ी सीरियस बात कर रहा हूं, corona के होने की संभावना कितनी है? मैं कहूंगा हमने अभी पीक देखा ही नहीं है इंडिया में। अब इकतीस मई होने दो, हम इंडिया में पीकिंग देखेंगे। अभी कुछ छब्बीस हजार मरीज चल रहे हैं इस समय हमारे पास में, है ना। मैं कह रहा हूं आपको इकतीस मई होते होते मरीजों की संख्या में लाखों में होगी हिंदुस्तान में, क्योंकि अभी भी जिस तरीके से हम लॉकडाउन का सख्ती से पालना नहीं कर रहे हैं या नहीं करवा पा रहे हैं, ये हमारी दिक्कत ही मानी जाएगी। हम लोगों को समझा रहे हैं पर नहीं समझ रहे हैं कई लोग अभी भी इसको, तो बताओ वो इन्फेक्ट होंगे और और भी लोगों को इन्फेक्ट करेंगे, तो आने वाले समय में स्थितियां खराब ही होने जा रही है। मेरा ऐसा पर्सनल मानना है लॉकडाउन को फेजेस में ही हटाया जाना चाहिए। जो ग्रीन जोन हो चुके हैं आप वहां पे कुछ एक्टिविटीज को शुरू कर सकते हैं, लेकिन रेड जोन और ग्रीन जोन में सरकार को सोचना पड़ेगा लॉकडाउन हटाया जाए नहीं हटाया जाए। और इसी के बारे में मैं कल बात करूंगा आपको रात को नौ बजे।
कि क्या होगा हमारे एग्जाम का। The presence, tenacity मतलब नजदीकी, and strength of the threat as well as the effectiveness of the safeguard must be considered while assessing the likelihood of the threat occurring. मैं एक और बात कहने जा रहा हूं आपको, corona और ये मास्क के साथ जीना हमारे को अब आदत डाल लेनी पड़ेगी। मैं देख रहा हूँ this corona effect और इसके साथ जो हम तरीके की तरीके की चीजें सीख रहे हैं, ये सोशल डिस्टेंसिंग फॉलो करना, ये मास्क लगा के चलना, ये न्यू नॉर्मल हो जाएगा। बहुत जल्दी बहुत जल्दी हम इससे दूर नहीं कर पाएंगे, है ना। और मुझे तो ये भी लग रहा है हो सकता है आने वाले समय सरकार ये गाइडलाइन ले जाए कि आप क्लासेस भी लगाएंगे तो ऐसे ही क्लासें भर भर के नहीं बैठा पाओगे, है ना। मुझे भी लग रहा है जिस तरीके से हम दो सौ स्टूडेंट की क्लास लगाया करते थे, शायद आने वाले समय में ये दो सौ की क्लास और दो सौ इंटू मल्टीपल क्लासेस जो हमारी क्लासों में हम हुआ करते थे वो नहीं कर पाएंगे। सोशल डिस्टेंसिंग कारण दो सौ की क्लास में शायद चालीस जने बिठाने पड़ेंगे हमारे को। तो सोचो हमें कुछ ऑनलाइन कुछ ऑफलाइन इस तरीके के मोड पे आना पड़ेगा, या हो सकता है बिजनेस पूरा ही ऑनलाइन हो जाए आने वाले समय में, ऐसा भी हो सकता है। तो ये सब चीजें एक तरीके से लाइकलीहुड है जिसको हम सबको संभावनाओं के तौर पे तलाशना पड़ेगा आने वाले समय में। नेक्स्ट है attack. An attack is an attempt to gain unauthorized access to the system services or to compromise the system dependability. Attack का मतलब क्या हो गया, आपके सिस्टम में अनऑथराइज्ड एक्सेस कर सकते हैं क्या सिस्टम के एक्सेस को गेन करने के लिए। In the software term an attack is a malicious intentional fault, जानबूझ के किया जाता है, usually an external fault that has the intent of exploiting the vulnerability in the targeted software system. अगर आपके एंटीवायरस नहीं है या आपका एंटीवायरस अपडेटेड नहीं है तो बताओ एक वायरस के द्वारा मैं आपको इन्फेक्ट कर सकता हूँ कि नहीं कर सकता हूँ। इसी तरीके से अगर किसी देश का इम्यूनाइजेशन सिस्टम वीक है, मुझे मालूम है लोग सोशल डिस्टेंसिंग का फॉलो अप नहीं करते हैं, तो बताओ एक corona जैसी बीमारी आपको दिक्कत कर सकती है नहीं कर सकती है। मैं इसमें चाइना को पूरा दोषी मानता हूँ, भले ही दुनिया में कोई कुछ भी कह ले, मैं चाइना को और डब्ल्यू एच ओ को इसका पूरा दोषी मानता हूं। मुझे समझ में नहीं आ रहा है डब्ल्यू एच ओ क्यों चाइना के पीछे खड़े होके सारी बातें चाइना की कर रहा है। ट्रंप गलत नहीं कह रहा है। अगर डब्ल्यू एच ओ पहले ही बोल दिया था ये ये स्टेट ऑफ इमरजेंसी जैसी सिचुएशन है, तो शायद नवंबर के बाद हम सब एक्टिव हो गए होते और आज ऐसी स्थिति पूरी दुनिया को देखनी नहीं पड़ती। लेकिन चाइना और डब्ल्यू एच ओ दोनों ने ये बातें छुपाई और उसका नतीजा आज पूरी दुनिया भुगत रही है। तो बताओ ये एक मैलिशियस इंटेंट था या नहीं था चाइना और डब्ल्यू एच ओ का, इसको पहले तो फैलाओ या फैलने दो और उसके बाद में इसकी दवाई हम देंगे। मतलब ये तो वही वाली बात होगी, वायरस पहले फैलाओ और फिर इसका एंटीडोट भी हम देंगे। और मुझे इसमें कोई आश्चर्य नहीं होगा कि आने वाले समय में सबसे पहला जो वैक्सीन है वो भी चाइना ही ले आए। इसका मतलब क्या, कहीं ना कहीं आपकी तैयारी पूरी थी और उस वजह से आपने पूरी दुनिया के देशों को मुश्किल में डाल दिया। बताओ इसका भुगतान कौन करेगा? आप देखो अमेरिका, यूरोप के कई देशों ने अपने अपने अदालतों में उसको मुकदमा कर दिया और मैं तो कहता हूँ हमें भी करना चाहिए, क्योंकि हमें इतना दिन पीछे ले गए, हमें इतनी दिक्कतों का सामना करना पड़ा। कौन अपने घरों में बंद रहना चाहता बताओ? इस सब का दोषी चाइना है और चाइना इकलौता है। और मैं तो कहूंगा इस चैनल के माध्यम से चाइनीज सामानों का बहिष्कार करो।
प्रण ले लो, इसके बाद हमें हिंदुस्तान के सामानों को ही लेना है, है ना। आप देखो स्थिति बहुत अच्छी नहीं होने वाली है, इसलिए मैं साथ साथ हमेशा से कहा करता हूं, आप कोशिश करो वेकेशन में बाहर नहीं जाओ, सामान इंडियन खरीदो, अपने आस पड़ोस के लोगों को व्यापार दो, बेचारे खड़े कैसे होंगे, खड़े इसी तरीके से होंगे। तो ये एक तरीके का मैलिशियस इंटेंशनल एक्ट था पूरी दुनिया भर के ऊपर, और हम हिंदुस्तानियों के ऊपर भी मान के चले, उसको अटैक मानेंगे अपन। Basically it is a set of action design to compromise C I A. पढ़ा था अपन ने चैप्टर वन में, सी आई ए टी चार चीजें होती है, इसमें सी आई ए तीन की बात हो रही है, confidentiality, integrity and availability और any other desired feature of the information system. Simply it is act of trying to defeat the information system safeguard. आप कितने अच्छा सिस्टम बना लो, अगर आपकी कॉन्फिडेंशियलिटी, इंटीग्रिटी और अवेलेबिलिटी, और चौथी चीज और है टाइमलाइननेस, जिसको अपन बी पी ऑब्जेक्टिव के तौर पर पढ़ते हैं या फैक्टर्स के तौर पर पढ़ते हैं, अगर वो कॉम्प्रोमाइज हो गई तो फिर आपके सिस्टम धरे के धरे रह जाएंगे, आपके सिस्टम में अटैक हो गया, आपका सिस्टम वल्नरेबल हो गया, आपके सिस्टम में वीकनेसेस आई, आपका सिस्टम एक्सपोज हुआ और इसी से आपके सिस्टम में लॉसेस होंगे। The type of attack and the degree of success determine the consequences of attack. तो अटैक की संभावना, उसकी लाइकलीहुड और उससे कितना नुकसान होगा वो डिपेंड करेगा आपके सिस्टम में वीकनेसेस कैसी है। तो कितनी चीजें भाई देखी अपन ने, छह चीजें देखी इसके तहत रिस्क रिलेटेड और मैनेजमेंट टर्म्स में। पहला क्या था, एसेट, जो कि टेंजिबल इंटेंजिबल हो सकता है, जैसे data, hardware, software and so on. दूसरा वल्नरेबिलिटी, सिस्टम में आपके वीकनेस कितनी है, ठीक है, आपके सिस्टम को पोटेंशियली हार्म कितना कर सकते हैं। तीसरी चीज हमने पढ़ी थी थ्रेट। थ्रेट का मतलब होता है आपके सिस्टम को हार्म करने के लिए किया गया एक इवेंट। चौथा एक्सपोजर, इस थ्रेट के कारण आपका सिस्टम कितना वल्नरेबल हो जाता है और मटेरियल वीकनेसेस के कारण वो सिस्टम लॉस में चला जाता है। चौथा उसके होने की संभावना, पांचवा उसके होने की संभावना को हम लाइकलीहुड कहते हैं। और छठा अटैक एक ऐसा अनऑथराइज्ड एक्सेस और इवेंट है, मैलिशियस और इंटेंशनल एक्ट है जिससे आपके सिस्टम को नुकसान पहुंचाया जाए। तो छह चीजें देखिए अपन ने, फिर से याद कर लें टर्म्स को, एक डायग्राम से समझ जाना है। पहला क्या है, एसेट। दूसरी चीज क्या है, वल्नरेबिलिटी, वीकनेस। तीसरा क्या है, थ्रेट। चौथी चीज क्या है, एक्सपोजर। पांचवी चीज क्या है, लाइकलीहुड। छठा चीज क्या है, अटैक। अब ये फाइनल के isca के बच्चों को पढ़ाया करते हैं जो मई में एग्जाम या जून में एग्जाम देने जा रहे हैं। और एक डायग्राम से समझते हैं इसको, ठीक है। ओनर, सपोज करो मैं ओनर हूँ, ठीक है ना, बत्रा क्लासेस का अपना। हर ओनर क्या करता है, वैल्यू देता है किनको, अपने एसेट को। मैं अपने हार्डवेयर को, अपने सॉफ्टवेयर को और अपने इस सिस्टम को, जिसकी मदद से आज मैं ये क्लास ले पा रहा हूँ, इस टेक्नोलॉजी की क्लास को ले पा रहा हूँ जो पिछले एक महीने से नहीं ले पा रहा था क्योंकि वो लॉकडाउन में कहीं और पड़े थे। तो मैं अपने सिस्टम और इन एसेट्स को वैल्यू देता हूँ कि नहीं देता हूँ। हर ओनर जो होता है वो क्या करता है, विश टू मिनिमाइज रिस्क। क्या करता है, चाहता है कि उसके रिस्क कम से कम है। मैं क्या चाहूंगा, मेरी क्लासेस निर्बाध गति से चलती रहे, है ना, लॉकडाउन हो या नहीं हो। अब मुझे तरीका समझ में आ गया कि मुझे कम से कम दो जगह सिस्टम बनाने पड़ेंगे, एक ऑफिस में और एक अपने घर पे या जहां से भी मैं क्लासेस लेना चाहूंगा। और मैं डिपेंडेंट नहीं रहना चाहता। और मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं, अब मैंने ऐसा सॉफ्टवेयर भी विकसित करवा लिया है, मैं ऑन the move भी रहा ना तो मैं आसानी से क्लासेस ले पाऊंगा। मतलब इस corona ने मुझे सेल्फ डिपेंडेंट होना सिखा दिया। मोदी जी भी कह के गई ना, मोदी जी ने क्या कहा, स्वावलंबन की तरफ बढ़ना पड़ेगा। तो मैं भी अब स्वावलंबन की तरफ बढ़ गया। अब कुछ भी हो जाए मैं ऑन the move रहूंगा, मैं कहीं भी रहा हिंदुस्तान और हिंदुस्तान के बाहर, मैं अपनी क्लासेस वहां से लाइव कर पाऊंगा, मैं ले पाऊंगा। मैं अपने आप को अब इतना इंडिपेंडेंट बना चुका हूं। और मैं इस चैनल के माध्यम से आपसे भी कहना चाहूंगा, जिस किसी को इस चीज की आवश्यकता हो मुझे बता देना। मैंने एक लैपटॉप पे चलने वाला वर्जन विकसित करवा लिया है और मुझे केवल एक कैमरा चाहिए, मुझे एक लैपटॉप चाहिए और कुछ भी नहीं चाहिए इसके अलावा। मैं इस तरीके की टेक्नोलॉजी क्लासेस आपको देने में सक्षम हूँ या आपके इम्प्लीमेंट करवाने में सक्षम हूँ। तो इस चैनल के माध्यम से मैं उन सबको कह रहा हूँ और बहुत जल्दी मेरे ऐसी इच्छा भी है, और आप विश्वास नहीं करोगे इस लॉकडाउन की सिचुएशन में अब तक कम से कम मेरे पहचान के सौ टीचर्स जो अलग अलग फील्ड से आते हैं, कुछ स्कूल के हैं, कुछ कॉलेजेस के हैं, कुछ हमारी तरह हैं, मैं उनको सौ लोगों को ऐसी टेक्नोलॉजी से इक्विप कर चुका हूं कि वो अपनी क्लासें इस लॉकडाउन की सिचुएशन में भी ले पा रहे हैं। तो हर ओनर क्या चाहता है, उसके यहाँ रिस्क कम से कम होना चाहिए एसेट के ऊपर। फिर हर ओनर क्या चाहता है, उसके पास कुछ ऐसे काउंटर मेजर्स होने चाहिए जिससे क्या होती है, वल्नरेबिलिटी की मात्रा को कम हो सके, जिससे रिस्क की मात्रा को अपने आप कम हो जाएगी जो एसेट को हो सकती है। तो हर ओनर काउंटर मेजर डेवलप करता है जिससे वल्नरेबिलिटी कम हो जाती है ताकि रिस्क कम हो सके एसेट्स के ऊपर। लेकिन दुनिया में कुछ थ्रेट एजेंट होते हैं, एक्सटर्नल हैकर हो सकते हैं या कुछ आपके यहाँ पे पुराने एम्प्लॉइज हो सकते हैं जो क्या करेंगे, सिस्टम में थ्रेट क्रिएट करने की कोशिश करेंगे ताकि आपके एसेट्स के ऊपर एक्सपोजर किया जा सके। तो ये डायग्राम है जिसको समझाने की कोशिश की है, है ना। आप में से कुछ लोग शायद डायग्राम को देख के डर रहे होंगे, याद करने की जरूरत नहीं, डायग्राम नहीं पूछा जाएगा। डायग्राम से इन्हीं छह चीजों के आपस के रिलेशनशिप को समझाने की कोशिश की है। फिर से देख लो, ओनर क्या चाहता है, उसके रिस्क कम हो ताकि एसेट्स पे एक्सपोजर नहीं आए। ओनर काउंटर मेजर डेवलप करता है ताकि वल्नरेबिलिटी कम से कम हो जाए, ताकि रिस्क एक्सप्लॉइट नहीं हो सके और थ्रेट ना आ सके। थ्रेटिंग एजेंट जो होते हैं वो क्या करते हैं, थ्रेट क्रिएट करते हैं ताकि एसेट्स को एक्सप्लॉइट किया जा सके। तो हम इन सारी चीजों को रोकथाम करने के लिए उपाय बनाया करते हैं। तो छह चीजों को हमने देखा रिस्क और रिलेटेड टर्म्स में। अब बात हम कर रहे थे काउंटर मेजर्स, वो तरीके जिनसे इस रिस्क को रोका जा सकता है। तो जैसे एंटीवायरस हो सकता है, या जैसे अच्छा ट्रेंड एम्प्लॉय हो सकता है, या जैसे कॉम्पिटेंट और ट्रस्टवर्दी पीपल हो सकते हैं। हमने पढ़ा था ना इंटरनल कंट्रोल में भी एक तरीका होता है जिसको कहते हैं कंपनसेटरी कंट्रोल। अगर मैंने एक लॉयल ट्रस्टवर्दी एम्प्लॉय रखा हुआ है तो बताओ वो मेरे रिस्क को कम कर सकता है, नहीं कर सकता। हो सकता है टेक्नोलॉजी फेल कर जाए, लेकिन वो एम्प्लॉय मेरे लिए वो काम कर सकता है। मैं इस समय कहूंगा देश के स्वास्थ्य कर्मी, देश के पुलिसकर्मी, नर्सिंग स्टाफ और भी जो लोग लॉकडाउन की सिचुएशन में हमें घरे रह, घर पे रहते हुए सर्विसेज दे रहे हैं, वो सब हमारे लिए क्या है, इस corona के फायर corona के फाइटर्स तो है ही, तो साथ में हमें corona नहीं होने के होने नहीं दे रहे हैं, तो हमारे लिए काउंटर मेजर का भी काम कर रहे हैं। समझ रहे हैं काउंटर मेजर का मतलब क्या होता है? An action, device, procedure, technique or other measure that reduces the vulnerability of a component or system referred as countermeasure. For example, well-known threat, spoofing of the user identity. मतलब मेरा कोई पासवर्ड लेके और वो एक्चुअल यूजर तो नहीं है बट उस पासवर्ड को ब्रेक कर लेता है, मेरा पासवर्ड पता कर पता कर लेता है, तो एक तरीके से वो इम्पर्सोनेशन कर रहा है ना, इसको स्पूफिंग अटैक भी कहते हैं। Has two counter measures. पहला, strong authentication protocol to validate the user. आजकल आपको पता होगा बैंकों ने जब भी आप ऑनलाइन विड्रॉल करते हैं, डिपॉजिट करते हैं, नेट बैंकिंग की बात कर रहा हूं मैं, तो क्या करते हैं, ओ टी पी जनरेट करने का तरीका निकाल दिया, ताकि कोई आपका अगर पासवर्ड नेट बैंकिंग का पता भी कर ले छह कैरेक्टर वाला, तो एक ओ टी पी जनरेट होगा जो केवल रजिस्टर्ड मोबाइल पे भी आएगा। तो सपोज करो उसने पासवर्ड तो दूसरे मोबाइल से दिया है जो रजिस्टर्ड नहीं है, तो बताओ ओ टी पी किसके ऊपर आएगा? आपके रजिस्टर्ड मोबाइल के ऊपर आएगा, तो आपको पता चल जाएगा somebody else is accessing your net banking account. तो बताओ हमने क्या कर दिया, काउंटर मेजर डेवलप कर दिया ना। तो आपको इस तरीके से टू स्टेप नेट बैंकिंग को अलाउ कर देना चाहिए ताकि आप उस स्पूफिंग अटैक से बच सको। इसके साथ साथ पढ़ाते हुए मैंने कहा था किसी भी व्यक्ति को कभी भी ओ टी पी शेयर मत करें, चाहे वो बैंक का एम्प्लॉय क्यों ना हो। तो आपको थोड़ा सावधानी रखना है। इस corona में भी कई लोग फायदा उठा रहे हैं और स्पूफिंग अटैक करते हुए आपके नेट बैंकिंग के माध्यम से पैसा विड्रॉल कर रहे हैं आपके यहाँ पे। तो आपको टू स्टेप करना चाहिए कि अगर मैंने नेट बैंकिंग का छह करेक्टर पासवर्ड दे दिया है तो वो एक ओ टी पी जनरेट करे जो रजिस्टर्ड मोबाइल पे आए, और इस तरीके से ऑथेंटिकेट करके ही मैं उसको पैसा विड्रॉल करने, डिपॉजिट करने दूँ। Password should not be stored in the configuration file, instead some secure mechanism. आपने देखा होगा कई बार गूगल कहता है मैं पासवर्ड कर लूं, नो, कतई आपको स्टोर नहीं करना चाहिए, क्योंकि वहां से क्या हो सकता है, वो ब्रेक किया जा सकता है। तो आप उसको कभी भी अपना पासवर्ड वहां स्टोर करने की परमिशन नहीं दें। ये दो काउंटर मेजर हो सकते हैं हमारे, जो एग्जाम्पल के तौर पर इसने बताया। Similarly for other vulnerability different counter measure may be use, अलग अलग हो सकता है। मैंने आपको बताया कई और एग्जांपल, आपका एंटीवायरस अपडेटेड हो सकता है, दो एंटीवायरस यूज कर सकते हैं आप ताकि आप बेटर हो सकें। The relationship and the different activity among the these term can be understood using figure one point four point one. इस डायग्राम की बात हो रहा है, मैंने आपको ये बता ही दिया है। Owner, counter measure, vulnerability, threatening agent, threat, risk asset, इन सब के बीच में क्या रिलेशनशिप है आप इसे समझ सकते हैं, याद भी करना आपको। Concludingly, risk can be defined as potential harm caused if threat exploit a particular vulnerability to cause a damage to the asset. The risk analysis is defined as a process of identifying the security risk and determining their magnitude and impact on the organization. Risk assessment includes the following things. पहला, identification of threat and vulnerability in the system. किस किस तरीके की थ्रेट हो सकती है और कौन कौन सी vulnerability हो सकती है। जैसे मैंने अभी बोला, इस corona सिचुएशन में भी कई हैकर्स क्या कर रहे हैं, आपके यहाँ से पैसा निकालने की कोशिश करें। लिंक कहते हैं कि आप डोनेट करना चाहते हैं तो इस लिंक पे क्लिक करिए और हम आपसे कुछ डोनेशन ले लेंगे, या हम इतने रुपए का रिचार्ज आपको फ्री दे देंगे। फिर क्या होता है, लिंक पे क्लिक करते ही वो आपके अकाउंट से पैसा ले लेते हैं। तो हमें पता होना चाहिए किस किस तरीके की थ्रेट और वल्नरेबिलिटी इस समय सिस्टम पे आ सकती है।
Potential impact or magnitude of harm or loss to the C I A, confidentiality, integrity and availability पे would have an enterprise operation or enterprise asset should have an identified vulnerability to be exploited by the threat. हमें ये भी देखना पड़ेगा कि हमें confidentiality, integrity और availability को क्या threat हमारे system में आ सकता है और उसे बचाव के क्या तरीके हमारे पास में हो सकते हैं। इन सब चीज़ों को भी हमें काउंटर मेजर के तौर पर देखना होगा। तो ये कुछ चीज़ें थी जो कि अपन ने one point four point four में देखी। अब बात करते हैं एक और चीज की, one point four point five risk management strategies को। क्या है रिस्क मैनेजमेंट स्ट्रेटजी? एक नया इंट्रोडक्शन है, इंस्टीट्यूट ने अमेंड किया है हमारा। ये सारी चीजें चल रही है हमारे कहाँ पे, क्वेश्चन नंबर पांच में ऐड हुई है, मैंने आपको बताया था चैप्टर जहां पे से ऐड होना है। तो देखें रिस्क मैनेजमेंट स्ट्रेटजीज को, इसमें कुल मिला के क्या करने जा रहे हैं अपन, फाइव टीज पढ़ेंगे। क्या पढ़ेंगे अपन? फाइव टीज पढ़ेंगे। अभी बात करते हैं अपन उनकी, याद भी करवा दूंगा मैं आपको। Effective risk management begin with a clear understanding of the enterprise risk appetite and identifying the higher risk exposure. तो हमें देखना पड़ेगा हमारी रिस्क लेने की क्षमता कितनी है, एपिटाइट कितनी है, और हमारे को किस किस तरीके के एक्सपोजर में रहना है या हमारे को एक्सपोजर हो सकता है। After defining the risk appetite and identify risk exposure, strategy for managing the risk can be set and responsibility should be classified. कौन क्या काम करेगा, जैसे पता है आपको corona सिचुएशन में हमारे लोगों की अलग अलग जिम्मेदारी नियुक्त कर रखी है ना अपन ने, कौन क्या करेगा। Based on the type of risk, project and its significance to the business, board and senior management may choose to take up any of the following risk management strategy in isolation or combination as required. तो अलग अलग भी ले सकते हैं इनको इन आइसोलेशन या इनको इकट्ठा करके भी हम ले सकते हैं। तो आओ देखो कई तरीके की रिस्क मैनेजमेंट स्ट्रेटेजी पांच तरीके के देखने जा रहे हैं अपन इसमें। When risk are identified, कौन सी रिस्क ज्यादा हो सकती है, कौन सी कम, उसकी लाइकलीहुड, उसका एक्सपोजर, उसका थ्रेट, उसकी वल्नरेबिलिटी सब देखनी पड़ेगी। Are analyzed, it is not always appropriate to implement the control to counter them. Some risk may be minor risk, तो हो सकता है उसके लिए उतना कंट्रोल मेजर हम डेवलप भी ना करें, और it may be not so cost effective to implement और expensive control process from them. Risk management strategy explained and illustrated below. तो हमें यहाँ बताई जा रही है किस तरीके से हम रिस्क मैनेजमेंट स्ट्रेटजीज को काउंटर कर सकेंगे। सबसे पहला आ रहा है टॉलरेट और एक्सेप्ट the risk. पहला टी क्या आ रहा है? टॉलरेट करना सीखो। ये रिस्क तो आएगी, उसको टॉलरेट करना सीखो, एक्सेप्ट करना सीखो। One of the primary function of the management is managing the risk. पहला क्या होता है? रिस्क को मैनेज कैसे करना सीखा जाए। Some risk may be considered minor because before being impacting and probability of occurrence is low. In this case, consciously accepting the risk as a cost of doing the business is appropriate, as well as periodically reviewing the risk to ensure and its impact remain the low. जैसे अगर आप बिजनेस कर रहे हो तो ये मान के चलो आपके यहाँ पे वायरस का आना तय है। तो वायरस का आना क्या है, एक तरीके से एक्सेप्टेंस ऑफ रिस्क है, टॉलरेट कर रहे हैं, इसके लिए एंटीवायरस रख लेंगे। तो बिजनेस करने का मतलब क्या होता है कि एक्सेप्ट करके चलो कि आपके वायरस आ सकता है। अगर आपके इंटरनेट है तो आपके वायरस आ सकता है, तो इसको टॉलरेट करना पड़ेगा, इसको एक्सेप्ट करना पड़ेगा। जैसे मैं आपको बताऊं, अगर आप बिजनेस कर रहे हैं तो मान के चलो हिंदुस्तान में कुछ लोग रोज आपसे भीख मांगने आएंगे, हम अपनी दुकान पे रुपए दो रुपए खुले रखते हैं ना, ताकि आ जाए तो ज्यादा चिकाल नहीं करे, रुपए रुपए दो रुपए दिए और झंझट से छुट्टी करो, एक्सेप्ट करके चलना पड़ेगा। इसी तरीके से आप एक्सेप्ट करके चले, इस देश में आप रहते हैं तो सारे लोग आपकी बात को नहीं मानेंगे, कुछ लोग तो नाफरमानी करेंगे, टॉलरेट करके चले, एक्सेप्ट करके चलना पड़ेगा हमारे को। दूसरा है टर्मिनेट और एलिमिनेट the risk. Tolerate के बाद दूसरा क्या आता है, टर्मिनेशन करना। It is possible for a risk to be associated with the use of technology, supplier or vendor. The risk can be eliminated by replacing the technology with more robust product and by seeking more capable supplier. तो हम क्या करें, अगर हमें मालूम है वायरस आ सकता है तो हम एक अच्छा एंटीवायरस रख लेते हैं। क्या हो गया, अपडेटेड एंटीवायरस रखो, वायरस आएगा ही नहीं, तो हमने टर्मिनेट कर दिया, रिस्क को एलिमिनेट कर दिया। आ जाओ तीसरी बात करते हैं। तो पहला था, पहला क्या था टॉलरेट, दूसरा क्या है टी टर्मिनेट, तीसरा आता है ट्रांसफर या share the risk. Risk mitigation approaches can be shared with trading partners and suppliers. A good example is outsourcing infrastructure. जैसे मेरी सारी चीजें क्लाउड पे अवेलेबल होती है, तो मेरे पास अगर मेरा इंफ्रास्ट्रक्चर ना भी हो तो मैं क्या कर सकता हूँ, क्लाउड से सारी चीजें ले सकता हूँ ना। अब जैसे ये सारी चीजें मेरे लेक्चर्स क्लाउड पे अवेलेबल थे, अब रिसोर्सेज तो वहां रह गए, मशीनें वहां रह गई, मैंने एक नया लैपटॉप अरेंज कर दिया, लेकिन मैं क्लाउड से वो सारे अपने नोट्स जो है प्राप्त कर पा रहा हूँ। तो बताओ मैंने अपनी क्या की, रिस्क को शेयर कर दिया ना टेक्नोलॉजिकली, तो इसको कहते हैं ट्रांसफर करना। तो लिखो इसमें आउटसोर्सिंग, साइड में छोटी छोटी चीजें लिख लो ताकि आपको पढ़ते हुए फिर अब दोबारा से याद आ सके। पहले क्या था, वायरस आना, इसको मतलब टॉलरेट करना सीखो। दूसरा क्या है, एंटीवायरस का होना, मतलब क्या किया अपन ने, उसको टर्मिनेट किया। तीसरा क्या है, ट्रांसफर किया, मतलब आउटसोर्सिंग एजेंसी का होना, जैसे क्लाउड सर्विसेज का होना। लिख लो भले नीचे क्लाउड, क्लाउड ग्रेड पढ़ के आए तो नहीं। In such a case, the supplier mitigates the risk associated with managing the I T infrastructure by being more capable and having access to more highly skilled staff than the primary organization. Risk may also be mitigated by transferring the cost of realized risk to the insurance provider. आप इसमें इंश्योरेंस भी ले सकते हैं ताकि आपके यहाँ अगर ऐसी चीज हो जाए तो एटलीस्ट इंश्योरेंस कंपनी आपको कवर दे सके। नेक्स्ट होता है ट्रीट और मिटिगेट the risk. चौथा टी कौन सा हो गया, ट्रीट। पहला कौन सा था हमारे यहाँ, पहला था हमारा फर्स्ट टी क्या था हमारा, फर्स्ट टी था हमारा यहाँ पे टॉलरेट, फर्स्ट टी था हमारा टॉलरेट, दूसरा था टर्मिनेट, तीसरा था ट्रांसफर, चौथा है ट्रीट या मिटिगेट करना।
When other options have been eliminated, suitable control must be devised and implemented to prevent the risk from manifesting itself or minimizing itself. तो हम क्या कर सकते हैं, हमारे एक गार्ड रख सकते हैं, एंटीवायरस अपडेट रख सकते हैं, एक एंटीवायरस से नहीं निकल सकता तो दो एंटीवायरस रख सकते हैं। इस तरीके से हम क्या कर सकते हैं, अपने रिस्क को मिटिगेट कर सकते हैं, ट्रीट कर सकते हैं। तो इसके काउंटर मेजर में आप क्या लिख सकते हैं, कंपनसेटिंग कंट्रोल रखो, कंपनसेटिंग कंट्रोल पढ़ा था अपन चैप्टर नंबर तीन में, बात आ गई है। नेक्स्ट है टर्न बैक। टर्न बैक का क्या मतलब होता है? Where the probability of impact of the risk is very low, then management may decide to ignore the risk. तो हम क्या कर सकते हैं, उस रिस्क को इग्नोर कर सकते हैं। तो इग्नोर करना, इग्नोर करना क्या कहलाता है, टर्न बैक कहलाता है। मतलब माइनर रिस्क है तो उसको क्या कर सकते हैं, इग्नोर कर सकते हैं। जैसे काम करते करते अचानक लाइट का चला जाना मान के चल सकते हैं, तो अपन क्या करते हैं कि यू पी एस रखा करते हैं अपने पास में, ताकि उससे पावर बैकअप अपने को मिलता रहे चला जाए। तो हम क्या कर सकते हैं, इस रिस्क को अपन टर्न बैक कर रहे हैं, it's a part and parcel of our business. तो कुल मिला के कितने टी देख लिए भाई आपने, कुल मिला के पांच टी देख लिए। पहला था टॉलरेट, दूसरा था टर्मिनेट, तीसरा था ट्रांसफर, चौथा था ट्रीट, पांचवा था टर्न बैक। फिर से याद कर ले अपन, पांच तरीके के टी देखे अपन ने। पहले पहला टॉलरेट, दूसरा टर्मिनेट, तीसरा ट्रांसफर, चौथा ट्रीट, पांचवा टर्न बैक। बात आ गई सबको समझ में? चलो अब बात करते हैं अपन one point five point four framework of internal control as per standard और ऑडिटिंग। ध्यान आ रहा है, ऐसे तीन सौ पंद्रह का जिक्र किया था अपन ने, उसी की बात की जा रही है। तो ये भी आपका क्वेश्चन नंबर पांच में ऐड हुआ है, रेस्पेक्टिवली एक के पीछे एक से सारी चीजें ऐड हो रही है। देखो क्या कहा गया है ऐसे तीन सौ पंद्रह के accordingly. S A three hundred fifteen defines the system of internal control. एक बेसिकली पैरा ऐड हुआ है हमारे जो पुराना जो था ना हमारा नोट्स या इंस्टीट्यूट का मॉड्यूल, उसमें थोड़ा सा एक पैरा ऐड हुआ है। As the process designed, implemented and maintained by those charged with the governance, management and other personnel to provide reasonable assurance about the achievement of an entity's objective regarding the reliability of financial reporting, effectiveness and efficiency of operation, safeguarding of the asset and compliance with the applicable law and regulation. तो बेसिकली थोड़ा सा तीन सौ पंद्रह को इलाबोरेट किया है यहाँ इसमें, है ना, जो पहले नहीं था हमारे इंस्टीट्यूट के मॉड्यूल में, हमारे नोट्स में, तो इलाबोरेशन है। क्या कह रहा है, ऐसे तीन सौ पंद्रह डिफाइन कर रहा है इंटरनल कंट्रोल को as a process design, implemented and maintain. तीन चीजें, डिजाइन होना, इंप्लीमेंट होना और मेंटेन होना। Those who are charged, मतलब हमारी टॉप मैनेजमेंट की बात हो रही है, टॉप मैनेजमेंट का मतलब बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स हैं या मैनेजिंग डायरेक्टर्स की बात, सीईओ की बात हो रही है। Governance, management and other personnel to provide reasonable assurance. उनकी जिम्मेदारी क्या है, they provide reasonable assurance about the achievement of entity objective regarding the reliability of financial reporting. Proper तरीके की फाइनेंशियल रिपोर्टिंग हो जाए, कोई तरीके का उसमें मिसरिप्रेजेंटेशन ऑफ एसेट्स या इंफॉर्मेशन ना हो, effectiveness and efficiency of operation maintain किया जाए, safeguarding of asset maintain किया जाए, टेंजिबल इंटेंजिबल दोनों की बात हो रही है, and compliance with the applicable law. बहुत सारे लॉ एप्लीकेबल होते हैं, खासतौर से मैं अगर बात करूं ई कॉमर्स की तो हमने कई तरीके के बारह लॉ पढ़ के आए थे, अपने दस नॉर्मल लॉ और दो ई कॉमर्स के लिए स्पेशल लॉज की बात हो रही है, उन सबको अबाइड बाय करना पड़ेगा। And internal control system facilitate the effectiveness and efficiency operation. एक एफिशिएंसी है, एक इफेक्टिवनेस है, दो ईज है, मैंने बताया था पढ़ाते हुए भी आपको। Help to ensure the reliability of internal external financial reporting, assess the compliance with the applicable law and regulation, मतलब ऊपर वाली चीज की समरी हो रही है, and help to safeguard the assets of the entity. तो चार चीजें हैं बेसिकली। पहला, एफिशिएंसी एंड इफेक्टिवनेस मेंटेन करनी है, दूसरा reliability of internal and external financial reporting maintain करनी है, तीसरा एप्लीकेबल लॉ की कंप्लायंसेस करवानी है, और चौथा एसेट की सेफगार्डिंग करनी है। तो चार काम हो गए ऐसे तीन सौ पंद्रह के अकॉर्डिंग में। पहला, एफिशिएंसी एंड इफेक्टिवनेस मेंटेन करो, number two internal and external financial reporting की रिलायबिलिटी मेंटेन करो, नंबर तीन कंप्लायंसेस करो एप्लीकेबल लॉ एंड रेगुलेशन को, और चौथा सेफगार्ड करो अपने एंटिटी के एसेट्स को। पांच कंपोनेंट आपको बताए हुए हमारे, तो वो नॉर्मल कोर्स में हमारे दिए हुए हैं, उसमें आपने हमारे नोट्स में से ही पढ़ लेना है पांच कंपोनेंट। उसमें कंट्रोल एक्टिविटी में एक पैरा जोड़ा हुआ है पांच चीजों में से, तो उसको मैं थोड़ा सा जो ऐड हुआ है मैं पढ़वा देता हूँ यहाँ पे, बाकी सब चीजें आपको वहीं से लेनी है, आपने पढ़ी हुई है, कुछ नया नहीं है उसके अंदर। Broadly, the control activity include the element that operate to ensure the transactions are authorized, duties are segregated, adequate documented and records are maintained, assets and records are safeguarded, and independent checks on the performance and valuation records are maintained. Basically, ऐसे तीन सौ पंद्रह के तहत कंट्रोल एक्टिविटी के तौर पे हमें क्या इंश्योर करना है, हमें इंश्योर करना है ट्रांजेक्शन ऑथराइज, मतलब प्रॉपर यूजर नेम पासवर्ड के साथ हो, adequate documentation supporting safeguard vouchers वगैरह मेंटेन होने चाहिए, एंड रिकॉर्ड्स are maintain, है ना, बुक्स ऑफ अकाउंट्स होने चाहिए आपके पास, and records are safeguarded, backup वगैरह रखना चाहिए, ऐसा नहीं वो लॉस हो जाए, and independent checks on the performance and valuation record भी मेंटेन होने चाहिए इंटरनल ऑडिटर द्वारा। Internal auditor are also concerned with administrative controls to achieve the efficiency and efficiency objectives are maintained. Two E's maintained है, efficiency and effectiveness. Control activity must be developed to manage, mitigate and reduce the risk associated with each business processes. It is unrealistic to expect and eliminate the risk completely. Residual risk रहती कि नहीं रहती, मैंने पढ़ाते हुए बताया था आपको। तो आपको ये करना पड़ेगा इंटरनल कंट्रोल के तहत कि आपकी चीजें सेफगार्ड हो जाए, इंटरनल ऑडिटर उसका ध्यान रखे, फाइनेंशियल रिपोर्टिंग प्रॉपर हो जाए, वल्नरेबिलिटी और वीकनेस सिस्टम में नहीं आए, और उसके साथ साथ हमें एक्सेप्टेंस ऑफ रिस्क भी मान के चलना है, ये मैनेज रहेगी इसमें। आज अगली बात करते हैं एंटरप्राइज रिस्क मैनेजमेंट फ्रेमवर्क का। आपको ध्यान हो तो डिलीशन में बताया था, पूरा इसका एक चार्ट था वो हटा दिया गया है, लेकिन एक पैरा जोड़ दिया है। पैरा को पढ़ लेते हैं, इंस्टीट्यूट क्या कहना चाह रही है वन पॉइंट सिक्स पॉइंट टू में, ये भी उसी क्वेश्चन पांच में बाद में ऐड किया गया हमारे यहाँ। E R M, enterprise risk management, provide a framework का चार्ट हटा दिया, ध्यान रखना, डिलीट कर दिया गया। For the risk management which typically involves identifying the event or circumstances relevant to the organization objectivity, risk and opportunity, Assessing them in terms of likelihood and magnitude of impact and determining a risk response strategy and monitoring the progress. तो E R M क्या करता है, एक ऐसा फ्रेमवर्क प्रोवाइड करता है जो टिपिकली आपके इवेंट और सर्कमस्टांसेस को आइडेंटिफाई करता है और देखता है उनके अंदर किस तरीके की अपॉर्चुनिटी और रिस्क एग्जिस्ट करती है, उनके होने की लाइकलीहुड क्या है, उनका इंपैक्ट क्या पड़ेगा, उनके लिए कैसी रिस्क रिस्पॉन्स स्ट्रेटजी बनाई जाए और आपकी प्रोग्रेस को कैसे मैनेज किया जाए। आपको ध्यान हो तो हम वहां पढ़ते थे रिस्क एनालिसिस करना पड़ता है, फिर रिस्क मिटिगेशन के मेथड बनाना पड़ता है। हमने एक चार्ट के थ्रू पढ़ा था, इसलिए उस चार्ट को हटा दिया बट उसको लैंग्वेज के फॉर्म में यहाँ पे लिख दिया गया है। By identifying and proactively addressing the risk and opportunity, business enterprise protect and create value for their stakeholder. कौन? यूजर हो सकते हैं, हमारे मैनेजर्स हो सकते हैं, बैंकर्स हो सकते हैं, ऑडिटर्स हो सकते हैं, सबकी बात हो रही है, including owner, employees, customer, regulators and other society overall. तो सबको हमें इंश्योर करना पड़ेगा कि हमारे E R M framework in placed है और वो हमारे यहाँ थ्रेट को मटेरियलाइज नहीं होने जा रहा है, हमारे एक्सपोजर मिनिमाइज है, हमारे लॉसेस कम हो रहे हैं, हमारे इंटरनल एक्सटर्नल तरीके की फाइनेंशियल रिपोर्टिंग इंश्योर्ड है। ऐसा काम करना हमारा किसका काम है? एंटरप्राइज रिस्क मैनेजमेंट का है। आ जाओ लास्ट पोर्शन पे आ जाते हैं, one point seven point one introduction to flow chart. तीन नए फ्लो चार्ट इंस्टीट्यूट ने ऐड किए। मजे की बात बताऊं मैं आपको, मैं जो आपको फ्लो चार्ट पढ़ाया करता हूँ ना, मैं उनको ऑलरेडी इसमें जोड़ चुका हूँ, तो मैं तो केवल बता रहा हूँ इंस्टीट्यूट ने तीन जोड़े हैं, पर आपको ये तीन मैंने क्लासेस में करवा दिए थे। और जो हमारे यूट्यूब के स्टूडेंट हैं या हमारे से क्लासेस में नहीं पढ़े हुए हैं, वो हमारे यूट्यूब चैनल पर चले जाना, मैंने तीन फ्लो चार्ट का हमारा रिवीजन करवा रखा है, उसमें तीनों सवाल सॉल्व है और उनका लिंक इस वीडियो में भी मैं दे दूंगा। As far as our student are concern, मेरे स्टूडेंट की बात करूं तो उनके लिए कुछ भी फ्लो चार्ट में नया नहीं है, तीन सवाल नए दिए गए हैं और उन तीन में से एग्जाम में पूछा भी जा सकता है, क्योंकि अभी मैं इंपॉर्टेंट थोड़ी देर में बताने जा रहा हूँ, तो कौन से तीन सवाल है मैं आपको बता देता हूँ। पहला है यहाँ पे एग्जाम्पल नंबर थ्री, मैंने आपको करवा दिया है। मेरे वाले जो फ्लो चार्ट के नोट्स है ना, उनमें आपको ये क्वेश्चन नंबर टेन मिलेगा। ये सवाल दो हज़ार पाँच मई में पूछा गया है, मैं करवा चुका हूँ आपको, तो मेरे स्टूडेंट्स के लिए नया नहीं है ना। सवाल मैं थोड़ा सा पढ़ देता हूँ तो आपके आपको याद हो जाए। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व जो मेरा फ्लो चार्ट के नोट्स है ना, क्वेश्चन बैंक में मैंने दिए थे, आपको उसमें मिल जाएंगे। और जैसा हमने बताया था, ओल्ड कोर्स न्यू कोर्स की हमारी I T S M की और न्यू कोर्स की एस एस एम की क्वेश्चन बैंक बड़ी हिट है, बच्चे काफ़ी उसको यूज में ला रहे हैं हमसे परचेज करके, और बहुत ही अफोर्डेबल प्राइस पे हम दे रहे हैं इस लॉकडाउन की सिचुएशन में, आप भी उसको ले सकते हैं, तो ये आपको मिल जाएगा। A bank has five hundred employee, their salary are divided into basic salary, D N S allowance and house rent allowance। और उसको करने के लिए बैंक ने उसको तीन क्लासों ए बी सी में बांटा है, तीस परसेंट, बीस परसेंट, दस परसेंट होता है, ये साठ परसेंट है। ध्यान आ रहा है कि सबको ये फ्लो चार्ट कराया था अपन ने, तो ये फ्लो चार्ट हमारे को करना है। ये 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 काट देना भाई, ये इंस्टीट्यूट ने कोई गलत ही सोल्यूशन दे रखा है, इसको काट दो, सोल्यूशन अगला वाला ये वाला ये सोल्यूशन है और हमारे नोट्स में भी दे रखा है और मैंने क्लासेस में भी आपको करवा रखा है, तो ये उसका सोल्यूशन है, मैं करवा चुका हूँ आपको। आज हम नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं।
नेक्स्ट है एग्जाम्पल फोर। एग्जाम्पल फोर जो है ये आपको हम करवा चुके हैं, ये पूछा गया है। एग्जाम्पल फोर लिख लो सब लोग। नवंबर अठारह में ओल्ड कोर्स जो I T S M का था ना हमारा, तब इस सवाल को पूछ लिया गया और मैंने इसको क्लास में ही मतलब पढ़ाते हुए सॉल्व करवा दिया था आप सबको। मेरे भी फ्लो चार्ट वाले पोर्शन में आपको मिल जाएगा नवंबर अठारह I T S M, इसका लिंक भी मैं इसमें दे दूंगा, सॉल्व कर रखा है और ये यहाँ पे आपको दे रखा है। आ जाओ एग्जाम्पल नंबर फाइव, ये आपको मिलेगा हमारे क्वेश्चन बैंक में, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी मई दो हज़ार सत्रह में इस सवाल को कर रखा है। कौन सा? A company selling three type of product A B C, two different type of customer, dealer and retailer. Discount देने का तरीका क्या है? दस परसेंट डिस्काउंट मिलता है प्रोडक्ट ए को, बी प्रोडक्ट पाँच परसेंट मिलता है, रिटेलर को बारह परसेंट मिलता है, डीलर को बारह परसेंट मिलता है, रिटेलर को आठ मिलता है, सी पे पंद्रह परसेंट डिस्काउंट मिलता है। तो ये सवाल भी हम सॉल्व करवा चुके हैं आपको, ठीक है। ये आप यहाँ से भी ले सकते हैं, हमारे नोट से भी ले सकते हैं। तो this completes our chapter number one. इसके बाद अगले वीडियो में आप चैप्टर टू देखेंगे। इस तरीके से पांच अलग अलग वीडियो मैं आपको देने जा रहा हूँ जिसमें आपको अमेंडमेंट और इंपॉर्टेंट मिलेंगे। तो ये था हमारा चैप्टर नंबर वन। आओ क्विकली अब इसके इंपॉर्टेंस को आपको बता दिया जाए। तो देखें भाई, सब लोग नोट करना शुरू करें क्या इंपॉर्टेंट है इस जून के लिए, इस बार के एग्जाम के लिए, ठीक है ना। क्या इंपॉर्टेंट है देखो भाई, सब लोग मैं बताने जा रहा हूँ आपको इंपॉर्टेंट। बहुत समय से आप लोग डिमांड कर रहे थे सर इंपॉर्टेंट बताओ, इंपॉर्टेंट बताओ, तो मैं इंपॉर्टेंट बताने जा रहा हूँ। अब क्या है, मैं थोड़ा कलर चेंज कर लूँ क्या? मैं कलर ले लेता हूँ ये वाला। देखो आपको क्या तैयार कर लेना है। सबसे पहले आपको तैयार कर लेनी है ये टेबल, ये आपसे पूछी जा सकती है जून ट्वेंटी में, ठीक है। कौन सी table summarizes the various category operation, जिसमें vision, mission, management process, support process और साथ साथ में ऑपरेशनल प्रोसेस आपको बताया हुआ है। तो ये आपको इंपॉर्टेंट के तौर पे तैयार कर लेना है। और आपसे क्या पूछा जा सकता है इंपॉर्टेंट, मोस्ट इंपॉर्टेंट मुझे लग रहा है ये टाइप ऑफ रिस्क पे तो जरूर सवाल बनेगा, ये सब लोग तैयार करके जाए, जून ट्वेंटी में आपसे पूछा जा सकता है। तो दूसरा इंपॉर्टेंट हो गया आपका type of risk, business, technological data, या नया इंट्रोडक्शन भले ही बिजनेस का है लेकिन सवाल पूरा है, मैं बता रहा हूँ। बिजनेस टेक्नोलॉजी जो चैप्टर पांच में आपने पढ़ा था वो ले लेंगे, डेटा जो चैप्टर तीन में पढ़ा था पूरा मैं बता रहा हूँ, इंपॉर्टेंट है, कुछ ना कुछ जरूर आएगा इससे, ठीक है। आगे चलो, आगे क्या आएगा उसके बाद आ जाओ, ये वन पॉइंट फोर पॉइंट फोर भी इंपॉर्टेंट है। अब आप कहेंगे सब इंपॉर्टेंट बता रहे हो आप, ये पहला वाला छोड़ भी तो दिया था मैंने, तो इसको भी कर ले। हो सकता है छोटे सवालों के तौर पे, एम सी क्यू के तौर पे आपसे पूछ लिया जाए। Risk management term, asset chip definition पढ़ी थी, वल्नरेबिलिटी, थ्रेट, एक्सपोजर, लाइकलीहुड और अटैक, इन सब चीजों को अपन ने इसमें पढ़ा था। बात आ गई सबको समझ में भाई? चलिए आगे बढ़ते हैं अपन। और क्या पूछा जा सकता है आपसे? नेक्स्ट जो है ना ये भी पूछा जा सकता है, रिस्क मैनेजमेंट टर्म्स भी इंपॉर्टेंट है, जून ट्वेंटी के हिसाब से, जिसमें हम लोग पांच तरीके की टी को देखेंगे, टॉलरेट, टर्मिनेट, ट्रांसफर, ट्रीट और टर्न बैक, ठीक है। फिर ये इंपॉर्टेंट नहीं है, अब जो नहीं है मैं नहीं बता रहा हूँ इंपॉर्टेंट है, इसमें आपसे पूछा जा सकता है। फिर फ्लो चार्ट को मैं कह रहा हूँ इंपॉर्टेंट है जून ट्वेंटी में, तो अब कोई ना कोई फ्लो चार्ट का सवाल इन तीनों में से भी पूछ लिया जाएगा। तो क्या क्या इंपॉर्टेंट हो गया, मैं थोड़ा रिवर्स चलूँ क्या, फ्लो चार्ट के तीनों सवाल कर लेना, ठीक है। इसके अलावा एंटरप्राइज रिस्क मैनेजमेंट और ये ई आर एम फ्रेमवर्क और ऐसे तीन सौ पंद्रह नहीं है, लेकिन आपको रिस्क मैनेजमेंट स्ट्रेटेजी जरूर कर लेनी चाहिए इसमें से। उसके बाद ये जो छह टर्म्स आती हैं आपको ये जरूर कर लेनी चाहिए, जो एग्जाम में पूछी जा सकती है risk management and related terms में। इसके अलावा टाइप ऑफ रिस्क तीन टाइप की, बिजनेस, टेक्नोलॉजी और डेटा। मैं पूरी बात कर रहा हूँ, इंट्रोडक्शन केवल बिजनेस रिस्क का हुआ जो मैंने पढ़ाया अभी अमेंडमेंट के तौर पे, लेकिन सवाल मैं पूरी बात कर रहा हूँ business risk, technology, data, chapter पांच चैप्टर तीन से मानते हुए इंपॉर्टेंट माननी है अपने को। उसके बाद मैं कह रहा हूँ ये टेबल आपको कर लेनी चाहिए समराइजेशन की, तो मैंने बता दिया आपको क्या है इंपॉर्टेंट। ये हमारा पहला चैप्टर था। अब आप इंतजार करिए हमारे सेकंड वीडियो का। मैं जैसा कह रहा हूँ आपको, अब लगातार मैं आपको देता चला जाऊंगा, तो second, third, fourth, fifth different videos में अमेंडमेंट और इंपॉर्टेंट मैं दोनों आपको बताने जा रहा हूँ। और अगले वीडियो में बहुत जल्दी हम मिलते हैं आपके साथ में। मैं फिर से कहूँगा, अब तक आपने अगर इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, और उसके साथ साथ अगर आपको बेनिफिट होता है तो इस चैनल के वीडियोस तक दूसरे बच्चों तक भी पहुंचाइए जो जरूरतमंद हैं, because sharing is caring others. और कल मैं एक बहुत अच्छा और आप सब लोगों के लिए एक बेनिफिशियल अनाउंसमेंट भी करना चाह रहा हूँ, मेरे साथ जुड़े रहिए रात को नौ बजे हमारे चैनल के साथ में। लगातार नौ बजे मैं आपके साथ इस चैनल पर बहुत सारी चीजें डिस्कस करूंगा और ये मेरे वीडियो लगातार आएंगे। अब आपको चिंता करने की जरूरत नहीं है, हमारे इस चैनल से लगातार आपको बहुत सारी चीजें मिलने जा रही है।